Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 14th of October 2022. तो गाइस आज है तारीख 14 अक्टूबर 2022 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाके ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है डेड सी को, न्यूज़ में है तो इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2020 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, गोल्ड ट्रांच या रिजर्व ट्रांच, ये किस चीज़ को रेफर करता है, यानी कि ये बेसिकली क्या आपको देखने को मिलेगा। ऑप्शन ए बोलता है ये एक लोन सिस्टम है वर्ल्ड बैंक का, ऑप्शन बी बोलता है ये एक ऑपरेशन है सेंट्रल बैंक का, ऑप्शन सी बोलता है ये एक क्रेडिट सिस्टम है जो कि डब्ल्यूटीओ अपने मेंबर्स को ग्रांट करता है, ऑप्शन डी बोलता है ये एक क्रेडिट सिस्टम है जो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अपने मेंबर्स को ग्रांट करता है। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूं। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर भी आंसर नहीं मिल पाता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और आते हैं आज के सबसे पहले और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। इस वाले आर्टिकल को आप लोग GS paper number two government policies and intervention से रिलेट कर पाओगे। देखो, आपको पता होगा हिजाब बैन को लेकर एक कंट्रोवर्सी बहुत लंबे समय से न्यूज़ में आपको देखने को मिलती है। तो अभी क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस पर्टिकुलर कंट्रोवर्सी को लेकर एक वर्डिक्ट आना था और वो जो वर्डिक्ट है वो कल सुप्रीम कोर्ट का आया और उस वर्डिक्ट को बोला गया है स्प्लिट वर्डिक्ट। स्प्लिट वर्डिक्ट का मतलब क्या है मैं आपको पहले समझाता हूँ। देखो, बेसिकली यहाँ पर ये जो पूरा हिजाब बैन को लेकर पर्टिकुलर इशू है ना, ये दो जज की बेंच देख रही थी और वो दो जज कौन-कौन से थे जो कि आप लोग को यहाँ पर पिक्चर में दिख रहे हैं इस प्रकार से। एक हैं जस्टिस हेमंत गुप्ता और दूसरे हैं जस्टिस सुधांशु धूलिया। तो ये दोनों यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस को देख रहे थे। हुआ ये कि इस पर्टिकुलर केस को लेकर दोनों के ही पॉइंट ऑफ व्यूज़ डिफरेंट रहे, यानी कि एक फेवर में थे और एक अगेंस्ट में थे। तो बेसिकली इस चक्कर में इसको हम लोग स्प्लिट वर्डिक्ट बोल रहे हैं, यानी कि अभी भी कोई फैसला आया नहीं है। अब क्या होगा, इस पर्टिकुलर केस को आगे एक लार्ज बेंच देखेगी, एक लार्ज बेंच यहाँ पर इसकी सुनवाई करेगी, यानी कि दो जज से थोड़े से ज़्यादा जज वहाँ पर आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो वो इस पर्टिकुलर केस को देखकर कुछ अपने यहाँ पर जो भी वर्डिक्ट होगा वो देंगे। अभी के लिए ये स्प्लिट वर्डिक्ट आपको समझ में आया। नाउ इस स्प्लिट वर्डिक्ट के अंदर दोनों जजेस के क्या पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं ये भी थोड़ा जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन उससे पहले आपको जानना ये होगा कि आखिरकार ये हिजाब बैन को लेकर कंट्रोवर्सी है क्या, कब से स्टार्ट हुई थी, ये सारी चीज़ें हम लोग जब से ये सारी चीज़ें चल रही हैं रेगुलर बेसिस पर कवर करते हुए आ रहे हैं, आपको पता है। लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो नए होंगे जिन्हें बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन नहीं पता होगी। चलो उनके लिए यहाँ पर इन चीज़ों को कवर करते हैं। सबसे पहली चीज़ देखो, ये जो पूरा इशू है ना, ये कर्नाटका के उडुपी डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट होता है। वहाँ पर स्टार्टिंग में क्या होता है, कुछ गर्ल्स होती हैं, उनको हिजाब पहन कर आप कह सकते हो वो एंट्री करना चाहती थी कॉलेजेस के अंदर, लेकिन उनको एंट्री नहीं दी जाती है, है ना। स्कूल यहाँ पर बोलता है देखो हिजाब पहन के अलाउ नहीं किया जाएगा, क्लासरूम्स में तो हम लोग हिजाब पहनकर अलाउ नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से यहाँ पर कर्नाटका के अंदर आप कह सकते हो कॉलेजेस के अंदर ये बात रखी गई, जिसके बाद से क्या हुआ, वो जो गर्ल्स हैं वो धरने पर बैठी, उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया इस चीज़ को लेकर। उन्होंने बोला कि देखो ये ना हमारा फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, हमारा फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, हम लोग को यहाँ पर हिजाब पहनना चाहिए और बेसिकली हमारा ये अधिकार भी है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये बात रह गई। उसके बाद ये कंट्रोवर्सी थोड़ी थोड़ी बढ़ती चली गई। देखो जब इन्होंने बोला ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, तो उसके बाद कर्नाटका की सरकार आती है आगे। सरकार ये बोलती है कि देखो हमारे पास में एक एक्ट है, उस एक्ट का नाम क्या है, कर्नाटका एजुकेशन एक्ट। ध्यान रखना, फिर से बोल रहा हूँ, कर्नाटका एजुकेशन एक्ट 1983। सर कर्नाटका की सरकार ने बोला हमारे पास ये वाला एक्ट है और इस एक्ट के अकॉर्डिंग बात करें तो अगर हम लोग आपका हिजाब बैन कर भी रहे हैं ना, उसके ऊपर रोक लगा भी रहे हैं ना, तो इससे कोई भी फ्रीडम ऑफ रिलीजन वॉयलेट नहीं हो रहा है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन का हनन नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, सभी लोगों को रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ेंगे। ये बात यहाँ पर कर्नाटका की सरकार रखती है। अब उसके बाद क्लैशेस बढ़ने लगते हैं, क्लैशेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एक तरफ आपको पता होगा जब लगातार डिमांड की जा रही थी नहीं हम हिजाब पहनकर ही एंटर करेंगे, तो दूसरी तरफ यहाँ पर जो अलग आपको दूसरे स्टूडेंट्स देखने को मिलेंगे उन्होंने भी यहाँ पर सैफरन शॉल को पहनना स्टार्ट किया। इसके बाद क्या हुआ, क्लैश और ज़्यादा बढ़ने लगा। फिर ये जो मुद्दा है ना, ये हाई कोर्ट तक जाता है। कर्नाटका हाई कोर्ट में ये पर्टिकुलर इशू पहुंचा और जैसी कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर ये मुद्दा पहुंचा, कर्नाटका हाई कोर्ट ने एक बात रख दी थी। वो बात क्या थी, कर्नाटका हाई कोर्ट ने भी यहाँ पर इस हिजाब को प्रोहिबिट करने को सपोर्ट किया, यानी कि स्कूल कॉलेजेस के अंदर हिजाब को अलाउ नहीं किया कर्नाटका हाई कोर्ट ने भी। क्या बोलकर अलाउ नहीं किया, तो कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहाँ पर बोला कि देखो ये जो हिजाब है ना, ये रिलीजियस प्रैक्टिस के अंदर अगर हम लोग देखें तो कोई एसेंशियल प्रैक्टिस नहीं है, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है। होता नहीं है कि रिलीजन के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस चीज़ के बिना यहाँ पर रिलीजन है ही नहीं। तो बेसिकली यहाँ पर ये उस कैटेगरी के अंदर नहीं आता है, इस रिलीजन के अंदर में ये कोई एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, इस वजह से हम लोग यहाँ पर स्कूल्स के अंदर इसको अलाउ नहीं कर सकते। तो कर्नाटका हाई कोर्ट का भी यहाँ पर यह जजमेंट आया। ठीक बात हो गई। देन ये सारी कहानी स्टार्ट हुई जनवरी से, फिर उसके बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे 15 मार्च तक कर्नाटका का हाई कोर्ट का ये जजमेंट आ चुका था। क्या जजमेंट? कि भैया ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है हिजाब को पहनना। अब ये मुद्दा आगे जाता है, कर्नाटका हाई कोर्ट से आगे जाता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट इस पर्टिकुलर इशू को देखता है, फिर सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर इस चीज़ को लेकर अग्री भी करता है कि कर्नाटका हाई कोर्ट का जो भी वर्डिक्ट था इसके अगेंस्ट में हम सुनवाई करेंगे, हम यहाँ पर इस मुद्दे को देखेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी साइड से ये बात बोल दी थी 13 जुलाई को। फिर उसके बाद से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इस पूरे के पूरे मुद्दे को देख रहा था, कहानी आगे बढ़ रही थी, धीरे धीरे डेट आगे बढ़ रही थी, अब आएगा फैसला, अब आएगा वर्डिक्ट, अब आएगा वर्डिक्ट। इसी वजह इसे ऐसे आर्टिकल हमने काफ़ी सारे देखे भी थे कि अब इस तारीख को वर्डिक्ट आएगा। नाउ फाइनली कल 13 अक्टूबर थी, कल वो वर्डिक्ट आया। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर एक स्प्लिट वर्डिक्ट दे दिया है। अब आपको कहानी सारी समझ में आ गई होगी। अब पूरा बैकग्राउंड से मैंने अभी तक ये सारा का सारा इशू लिंक कर दिया है। तो अब इन्होंने क्या किया, एक स्प्लिट वर्डिक्ट दे दिया, क्योंकि दो जजेस के पास में एक केस आया था, तो ये दो जजेस आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर। अब इनके क्या क्या पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं। हेमंत गुप्ता साहब जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, इन्होंने तो हिजाब बैन को सपोर्ट किया कि आप क्या करो कि एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर हिजाब को अलाउ ना करो, है ना, इस चीज़ को यहाँ पर सपोर्ट किया। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे जो दूसरी तरफ सुधांशु धूलिया साहब हैं, इनका कहना यह है कि देखो हिजाब जो है ना ये बेसिकली मैटर ऑफ चॉइस होनी चाहिए, उनके ऊपर छोड़ दिया जाए, उनकी चॉइस से पहने या ना पहने। तो यहाँ पर बेसिकली आप कह सकते हो ये हिजाब बैन के अगेंस्ट में चले जाते हैं, ऐसा आप कह सकते हो। आई होप आपको ये पूरा इशू समझ में आया। अब एग्जैक्टली क्या क्या कहना है, देखो यहाँ पर ना जो हेमंत गुप्ता साहब हैं, इनका कहना यह है कि हाँ बिल्कुल देखो जो हिजाब है वो एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस के अंदर नहीं आता है, इस वजह से इसको अलाउ नहीं करना चाहिए। दूसरा यहाँ पर ये जो सुधांशु धूलिया साहब हैं ये क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं कि देखो काफ़ी सारे केसेस ऐसे नज़र आ सकते हैं कि सपोज़ कर्नाटका के अंदर स्कूल कॉलेजेस ने हिजाब को जब अलाउ नहीं किया तो उससे क्या होगा, जो फैमिली है ना वो अपने बच्चों को आगे पढ़ने के लिए नहीं भेजेंगी, है ना, या फिर हो सकता है कि बहुत सारी लड़कियाँ आगे पढ़ाई ना करें, उन इंस्टीट्यूशंस के अंदर एंटर ना करें क्योंकि हिजाब अलाउ नहीं है, तो इससे क्या होगा, उनकी एजुकेशन अफेक्ट होगी। तो बेसिकली जो हर हिजाब है ना वो उनका टिकट टू एजुकेशन है, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है। हर हिजाब is her ticket to education, इस प्रकार से यहाँ पर इनका एक स्टेटमेंट देखने को मिला। हालांकि यहाँ पर दोनों के पॉइंट ऑफ व्यूज़ अलग अलग थे। अगर यहाँ पर कोई एक और जज और होते ना, तीन जज की अगर बेंच ये बैठी होती और ये इस केस को देख रहे होते तो कल ही फैसला हो जाता। लेकिन जब इन दोनों के पॉइंट ऑफ व्यूज़ बट गए, डिफरेंट रहे, तो उसके बाद में होता यह है कि इसको आगे फर्दर देखा जाएगा। हमारे chief justice of India justice U Lalit साहब यहाँ पर इस पर्टिकुलर मैटर को देखेंगे।
आगे इससे बड़ी बेंच बैठी जाएगी, फिर वो इस केस को देखने वाली है। अब आने वाले टाइम की बात है, जो भी इशू होगा वो सब आपके साथ में डिस्कस किया जाएगा, जो भी अपडेट होगा वो रेगुलर न्यूज़ में आता रहेगा, वो सब आपको यहाँ पर देते रहेंगे। बट अभी के लिए इतना था इस आर्टिकल के अंदर। I hope आपको एक अच्छे से क्लैरिटी मिल चुकी है क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। बाकी आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं आप लोग यहाँ पर बता सकते हो उस आर्टिकल को लेकर। और साथ ही साथ में एक चीज़ ज़रूर से करना, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट रहता है फाइव के प्लस लाइक का, और आप लोग को एक सेकंड लगेगा ये काम करने में, आप कर सकते हो। साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, ये प्रोफाइल मिलेगा, यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। और नीचे कॉमेंट के अंदर पार्टिसिपेट भी ज़रूर किया करो। जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे गए वीडियो के स्टार्टिंग में, आपसे डेट सी पूछा गया, एक क्वेश्चन आपको दिया गया, वो प्रीवियस ईयर का है, मेंस का क्वेश्चन दिया जाता है, तो जो भी क्वेश्चन दिए जाते हैं उनको आप अटेम्प्ट करा करो नीचे कमेंट सेक्शन में। इससे कमेंट सेक्शन में जब आप अपने क्वेश्चन का आंसर देते हो तो आपका और मेरा एंगेजमेंट काफ़ी बढ़ता है। काफ़ी सारे लोगों की प्रोफाइल मुझे याद होती है, प्लस काफ़ी सारे लोगों के जो नाम है वो यहाँ पर याद रहते हैं जब आप लोग रेगुलर कॉमेंट में एक्टिव रहते हो तो, ठीक है ना। आगे आते हैं। नाउ यहाँ पर आता है नेक्स्ट आर्टिकल। इस वाले आर्टिकल को भी आप लोग GS paper number two international relation से रिलेट कर पाओगे। क्या कॉन्टेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा, तो बात की जा रही है India abstains on UNGA resolution against Russia. देखो रशिया को लेकर कितने सारे रिजोल्यूशन आपको United Nation General Assembly, United Nation Security Council में देखने को मिल गए हैं। लेकिन जब हम लोग इंडिया का स्टांस देखते हैं तो इंडिया ने ज़्यादातर मेजोरिटी ऑफ रेजोल्यूशन के अंदर एब्सटेन ही किया है। नाउ वापस से आपको यहाँ पर यही वाला केस देखने को मिलेगा। हुआ क्या, रशिया के अगेंस्ट में एक रिजोल्यूशन यहाँ पर लेकर आया गया। कहाँ पर लेकर आया गया? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर। यूनाइटेड नेशन के छः प्रिंसिपल ऑर्गन से सभी को पता है, उन छः प्रिंसिपल ऑर्गन का एक important organ United Nation General Assembly भी है। यहाँ पे बोला गया रशिया के अगेंस्ट में बात यह रखी गई कि देखो रशिया ने क्या किया, यूक्रेन का बहुत सारा हिस्सा जो है वो कब्जा रखा है। यूक्रेन का बहुत सारा हिस्सा इलीगल तरीके से रेफरेंडम करा करा के कब्जा दिया। क्योंकि आपको पता होगा जैसे लुहांस्क, सपोज यहाँ पर आपको पता होगा यूक्रेन है, यूक्रेन के कुछ बॉर्डर वाले हिस्से देखने को मिलते हैं, बॉर्डर पर रीजन्स देखने को मिलते हैं, लुहांस्क, दोनेत्स्क, ये आपने नाम सुना भी होगा, लगातार न्यूज़ में बने रहते हैं। इन एरिया को रशिया ने अपने अंडर में ले रखा है। वहाँ पर रेफरेंडम करवाया, वोटिंग करवाई, और जब लोगों से वोटिंग करवाई तो लोगों का कहना यह था हम रशिया के साथ जाना पसंद करेंगे। तो इसके चक्कर में क्या हुआ कि रशिया अपना वो कंट्रोल, अपना वो दबदबा उन पर्टिकुलर एरिया से बनाकर रखता है। इसी के अगेंस्ट में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर वोटिंग होती है कि रशिया ये गलत कर रहा है, ज़बरदस्ती उसने ये एरियाज़ को कब्जा रखा है, उसको ये एरियाज़ छोड़ देने चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पर रशिया के अगेंस्ट में ये यूएनजीए के अंदर रिजोल्यूशन पास होता है। होता यहाँ पर यह है कि अब कंट्रीज़ की वोटिंग चाहिए, कंट्रीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए कि कौन-कौन फेवर में है, कौन-कौन यहाँ पर इस रेजोल्यूशन के फेवर में है, कौन-कौन यहाँ पर रशिया का क्रिटिसिज्म करता है कि हाँ रशिया गलत कर रहा है।
तो इस पर्टिकुलर मुद्दे में आप देखोगे तो भारत ने एब्सटेन कर दिया। एब्सटेन का मतलब हमने जो वोटिंग करी है ना, ना हाँ में वोटिंग करी है ना ना में वोटिंग करी है, हम न्यूट्रल रह गए कि हम कुछ बोल ही नहीं रहे इस उस मुद्दे पर, आप ये कह सकते हो। और ऐसा वोटिंग करने के बाद में, हम न्यूट्रल रहने के बाद में एक चीज़ ये बोली गई, देखो हम चाहते ये हैं कि ये जो मामला है पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, और ये ख़त्म कैसे होगा? आपस में बैठकर बातचीत करने पर ये इशू को ख़त्म किया जा सकता है। हम वॉर को बिल्कुल भी सपोर्ट वैसे भी नहीं करते हैं, ये आपने भी पता है। तो ये इंडिया का आपको स्टेटमेंट देखने को मिल जाता है। I hope आपको यहाँ पर एक अच्छे से क्लैरिटी मिल चुकी है आर्टिकल की। छोटा सा आर्टिकल था, ज़्यादा कुछ डिटेलिंग्स थी नहीं, बस खाली इतना ध्यान रखना इस प्रकार की चीज़ें आपसे एग्जाम में डायरेक्टली नहीं पूछी जाएंगी, बट इनडायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। अब इनडायरेक्टली क्वेश्चन कैसे बन सकता है, तो आपको यहाँ पे पढ़ना है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। आखिरकार ये यूएनजीए है क्या, आओ डिस्कस करते हैं। क्योंकि हमारे सिलेबस के अंदर ना जीएस पेपर टू में UPSC ने डायरेक्टली एक पॉइंट लिख रखा है, वो है इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली अपने आप में एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और इस साल ये लगातार न्यूज़ में भी बना हुआ है। तो आपको इसके बारे में या फिर यूएन के United Nation Security Council UNGA, इस चीज़ इनके बारे में ना चीज़ें रटी होनी चाहिए, दिमाग में छपी होनी चाहिए। क्वेश्चन कहीं ना कहीं इसको लेकर बन सकता है। सबसे पहली चीज़ अगर हम लोग बात करें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की, तो ये यूनाइटेड नेशन का ही एक कंपोनेंट है, या आप कह सकते हो यूनाइटेड नेशन का ही एक ऑर्गन है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि यूनाइटेड नेशन के आपको छः प्रिंसिपल ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं। अब हाथों हाथ उनको भी पढ़ लेते हैं। वो जो छः प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं वो कौन कौन से हैं। सबसे पहला है United Nation General Assembly, then United Nation Security Council, then Economic and Social Council, then United Nation Trusteeship Council, then International Court of Justice, then उसके बाद यूनाइटेड नेशन सेक्रेटेरिएट। क्लियर हो गया। अब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं, तो जितने भी मेंबर्स आपको यूनाइटेड नेशन में देखने को मिलते हैं वो सारे के सारे members United Nation General Assembly में भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो अभी के टाइम पर आपको जैसे 193 मेंबर्स देखने को मिलते हैं, वो सब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर भी रिप्रेजेंट करते हैं। इनकी जो मीटिंग है वो हर साल होती है, हर साल एक बार मीटिंग देखने को मिलती है। कहाँ पे होती है? न्यूयॉर्क सिटी में इनका हेडक्वार्टर है, वहीं पर यह मीटिंग होती है। सितंबर के मंथ में लगभग यहाँ पर यह मीटिंग देखने को मिलती है, जहाँ पर अलग अलग कंट्रीज़ अपनी अपनी जो स्पीचेस हैं वो भी देती हैं। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को हेड कौन करता है? तो उसको हेड किया जाता है एक प्रेसिडेंट के थ्रू, और वो जो प्रेसिडेंट हैं वो एक साल के लिए इलेक्ट होता है। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता होगा UPSC ने प्रीवियस ईयर के अंदर एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या था? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में वो क्वेश्चन था। उसमें पूछा गया कि जो दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं ना, इनका टेन्योर कितना होता है, कितने साल के लिए यहाँ पर ये नॉन परमानेंट मेंबर बनते हैं। तो उसका करेक्ट आंसर था दो।
वैसे ही आपसे यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि यूएनजीए के अंदर जो इलेक्टेड टर्म होता है वो कितने साल के लिए होता है? वो होता है एक साल के लिए। किसका? प्रेसिडेंट का। समझ में आई बात? साथ ही साथ में यहाँ पर ध्यान रखना, इसको हम लोग कभी-कभी पार्लियामेंट ऑफ द वर्ल्ड भी बोलते हैं। तो पूछा जाए पार्लियामेंट ऑफ द वर्ल्ड क्या है, तो वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जब पार्लियामेंट ऑफ द वर्ल्ड है तो कुछ मैटर्स को देखता होगा। कैसे कैसे मैटर देखता है? तो देखो, दुनिया भर में शांति को, सिक्योरिटी को मेंटेन करने के इंपॉर्टेंट मैटर्स को देखने का काम करता है। साथ ही साथ में ये डिसाइड करता है कि अगर कोई नए मेंबर को ऐड करना है यूनाइटेड नेशन के अंदर तो उसके बारे में भी डिसीजन जो है वो यहीं से निकल कर आता है। और जो डिसीजन होता है वो वोटिंग के माध्यम से किया जाता है, कंट्रीज़ बैठकर वोटिंग देती हैं। और वो जो वोटिंग है वो बेसिकली आप देखोगे ज़्यादातर केसेस के अंदर, जैसे मान लो कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन है तो उसके ऊपर सिंपल मेजोरिटी वाली वोटिंग को कंसिडर किया जाता है। और मान लो यहाँ पर कोई एक तरीके से एक और केस है जहाँ पर टू थर्ड मेजोरिटी को भी देखा जाता है। मतलब वोटिंग जो है ना अलग अलग प्रकार से देखी जाती है। एक सिंपल मेजोरिटी भी देखने को मिलती है, टू थर्ड मेजोरिटी भी देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से अलग अलग वोटिंग देखने को मिलती है। हर एक मेंबर जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का पार्ट है उसके पास में एक वोट होता है। और आपको पता होगा जब मैं वोट की बात कर रहा हूँ तो सिंपल वोट है। जैसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जब हम बात करते हैं तो वहाँ पर उन कंट्रीज़ में जो पांच परमानेंट कंट्रीज़ हैं ना, उनके पास में वीटो पावर आ जाती है। लेकिन यूएनजीए के अंदर किसी के पास में वीटो पावर नहीं है, सब इक्वल हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्लियर हो गया? तो आपको ये डिफरेंस भी ध्यान होना चाहिए, साथ ही साथ में जो ये इंपॉर्टेंट टर्म्स वगैरह बताइए वो भी ध्यान में होना चाहिए। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग GS paper number three science and tech से या स्पेस टेक्नोलॉजी से रिलेट कर पाओगे। डायरेक्टली UPSC ने सिलेबस में स्पेस टेक्नोलॉजी का टॉपिक दे रखा है। बात क्या की जा रही है, देखो जो हमारे इसरो के चेयरमैन हैं, दैट इज़ इसरो का फुल फॉर्म क्या है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके चेयरमैन कौन है, एस सोमनाथ। तो इनका कहना यह है कि अब इसरो अपना एक नया नेक्स्ट जनरेशन का लॉन्च व्हीकल जल्द ही लेकर आने वाला है। अब मैं आपको आर्टिकल का थोड़ा बेसिक समझाता हूँ, फिर उसके बाद में इसमें एडवांस पे हम सारी चीज़ों को लिंक करते हुए समझेंगे। नंबर वन पॉइंट, आज के टाइम पर अगर हमें अंतरिक्ष में सैटेलाइट को लॉन्च करना हो तो कैसे करेंगे? अंतरिक्ष में सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है, हम अपने रॉकेट के माध्यम से वो काम करते हैं। अब रॉकेट की बात करें तो हमारे पास में उसमें अलग अलग सिस्टम है, जैसे पी एस एल वी हो गया है ना, जी एस एल वी हो गया, ये बड़े बड़े रॉकेट हैं, इनके माध्यम से हम सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं। पी एस एल वी थोड़ा पास के लिए लॉन्च किया जाता है, जी एस एल वी अगर दूर लॉन्च करना है तो उसके लिए यूज़ किया जाता है। तो अभी हम लोग पी एस एल वी का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और पी एस एल वी से बहुत सारे इंपॉर्टेंट मिशंस हम लोगों ने कंडक्ट किए हैं। अब इसरो बात ये करता है कि सर समय आ चुका है कि अब पी एस एल वी को रिप्लेस किया जाएगा, पी एस एल वी को बदला जाएगा। पी एस एल वी की जगह एक नया रॉकेट लेगा, उसका नाम होगा एन जी एल वी।
ठीक है ना। एन जी एल वी की फुल फॉर्म क्या है? नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल। ये बात यहाँ पर इसरो ने अपनी साइड से बोली है। इसरो ने यहाँ पर बोला है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी एक रॉकेट के ऊपर काम कर रहे हैं जिसका नाम है N G L V, that is next generation launch vehicle. और आने वाले टाइम पर या फिर एक ना एक दिन ये जो एन जी एल वी है ये पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी पी एस एल वी को रिप्लेस कर देगा। इसकी जगह हम लोग एन जी एल वी का इस्तेमाल करेंगे और एन जी एल वी के ऊपर रेगुलर बेसिस पर काम चल भी रहा है। साथ ही साथ में बोला यह जाता है कि एन जी एल वी के पास में थोड़ी सी ज़्यादा कैपेबिलिटी देखने को मिलेगी। ऑब्वियस सी बात है, हम लोग इसको पी एस एल वी से ज़्यादा बेटर बनाने वाले हैं। हालांकि पी एस एल वी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट मिशंस किए हैं, आप कह सकते हो इस पर हम लोग बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमें एक रिप्लेसमेंट की आवश्यकता है। तो ये जो एन जी एल वी नज़र आता है ना, ये कहीं ना कहीं इतना इंपॉर्टेंट होगा कि इसको हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं। ये वर्ड ध्यान रखना, ये रीयूजेबल रॉकेट होने वाला है। रीयूजेबल का मतलब समझते हो, अभी के टाइम पर जब हम लोग रॉकेट को अंतरिक्ष में भेजते हैं या फिर हमें कोई सैटेलाइट लॉन्च करना है, सपोज उस सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए हमने रॉकेट भेजा, उस रॉकेट में ऊपर की साइड पर जो ऊपर नोक होती है ना, वहीं पर हम लोग सैटेलाइट को रखते हैं। तो वो रॉकेट गया अंतरिक्ष के अंदर, अंतरिक्ष के अंदर गया, उसने सैटेलाइट को लॉन्च किया, तो क्या वो रॉकेट वापस आता है? नहीं आता, वो वहीं पर कूड़ा बन जाता है जिसको हम लोग स्पेस डेब्री के नाम से जानते हैं, यानी कि हमारा अंतरिक्ष का कचरा बन जाता है वो। तो रॉकेट को वापस से लेकर आना, रीयूज़ करना उसको वापस से, ये टेक्नोलॉजी अपने आप में थोड़ी यूनिक है, ये अभी ज़्यादा किसी के पास आपको देखने को मिलेगी नहीं। तो इंडिया अभी यहाँ पर काम कर रहा है कि हमारे पास में एन जी एल वी ऐसा ही होना चाहिए। एन जी एल वी एक ऐसा रॉकेट होगा, वो अंतरिक्ष में जाएगा, रॉकेट को लॉन्च करेगा, लेकिन वो अंतरिक्ष का कचरा नहीं बनेगा, वो वापस नीचे आएगा, उसको हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं, दोबारा उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बहुत सारा कॉस्ट बचेगा भी। तो ये यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ नज़र आती है इस एन जी एल वी के अंदर। तो एन जी एल वी बहुत सिंपल होने वाला है, डिज़ाइन के अंदर बहुत मजबूत होने वाला है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाने वाला है और आने वाले टाइम पर एक ना एक दिन पी एस एल वी को रिप्लेस करने में ये काफ़ी हद तक सहायकमंद रहने वाला है, ऐसा यहाँ पर इसरो बोलता है। आई होप आपको ये सारी बातें समझ में आई। ये तो आपने करंट इशू पढ़ लिया। अब करना क्या है, एग्जामिनेशन में क्वेश्चन अलग-अलग जगह से आ सकता है, इसके बैकग्राउंड से आ सकता है। तो बैकग्राउंड के अंदर पहली बात तो आपको इसरो के सारे के सारे लॉन्च व्हीकल्स के बारे में पता होना चाहिए कि कौन-कौन से लॉन्च व्हीकल्स हमारे पास में करंट टाइम पर अवेलेबल हैं और कैसे-कैसे काम करते हैं। पता नहीं क्यों पर यह पिक्चर देखकर काफ़ी ज़्यादा गूज़ बम्स क्रिएट हो जाते हैं। ये आप देखोगे इसरो पहले कैसा था, यानी कि इंडिया के अंदर आप देखोगे ना तो इसरो ने अपना जो पहला रॉकेट है वो कैसे लॉन्च किया था, पेड़ में बांधकर, साइकिल पर लेकर गए थे इस रॉकेट को और पेड़ में बांधकर यहाँ पर नारियल के पेड़ पर बांधकर इसको भेजा था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि यहाँ पर इसरो यहाँ से यहाँ तक पहुँच चुका है।
मतलब एक टाइम पर जब कुछ भी नहीं था, उसके बाद धीरे धीरे हम लोगों ने डेवलपमेंट किया, हमारे जो साइंटिस्ट उनका कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा। उसके बाद में करंट टाइम पर आप देखोगे इसरो हमारे यहाँ की सैटेलाइट तो लॉन्च करता ही करता है, हम दूसरे देशों की भी सैटेलाइट लॉन्च करते हैं। इतने टाइम पीरियड में दूसरे देश अपनी खुद की स्पेस एजेंसी नहीं बना पाए जितने टाइम में यहाँ पर भारत ने इसरो को यहाँ पर खड़ा कर दिया। और इसरो कितना रेलिवेंट आपके पार्ट देखने को मिलेगा आज के टाइम पर दुनिया भर के लिए इवन, क्योंकि दुनिया भर में पता है एक खास बात क्या है इसरो की, आप देखोगे तो अलग अलग देश भी दूसरे देशों की सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, जैसे अमेरिका कर देगा, ये कंट्रीज़ यहाँ पर दूसरे देशों की सैटेलाइट को लॉन्च कर सकती हैं, इनके पास में कैपेबिलिटी है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कॉस्टलीस्ट वे में लॉन्च करती हैं, बहुत सारा पैसा भी लेती हैं। लेकिन इंडिया के पास में कैपेबिलिटी यह है कि हम लोग बहुत सस्ते में ये काम कर देते हैं, इस वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ इंडिया को प्रेफर भी करती हैं और इंडिया एक ट्रस्टवर्दी कंट्री भी है। हम लोग एक तरीके से हमारे पर बहुत ज़्यादा विश्वास किया जाता है। बहुत सारी कंट्रीज़ के हमने अलग अलग सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है, ब्राज़ील वगैरह के सैटेलाइट वगैरह लॉन्च किए हैं, आपको याद आ रहा होगा। क्लियर हुई बात? नाउ अब हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, what are the launch vehicles used by ISRO. इस टेबल को बहुत ध्यान से देखते हुए चलना क्योंकि आपके लिए ये बहुत रेलिवेंट होने वाला है कि करंट टाइम पर जो हमारा इसरो है ना, ये इसरो कौन कौन से लॉन्च व्हीकल्स का इस्तेमाल करता है, कौन कौन से हमारे पास में रॉकेट हैं जिससे आज के टाइम पर हम लोग अपने सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं। देखो स्टार्टिंग में सबसे पहला जो हमारे पास में लॉन्च व्हीकल था ना, वो था एसएलवी, मतलब सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये जो पहला रॉकेट है इसको इसरो ने डेवलप किया था, इसको हम लोग एसएलवी के नाम से जानते हैं। ये बिल्कुल पहला पहला रॉकेट था सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। नाम से पता चल रहा है कि यहाँ सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए इस व्हीकल का उपयोग किया जाता है। एसएलवी के बाद में हम लोगों ने बनाया एएसएलवी, यानी ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो एसएलवी के बाद आया एएसएलवी। अब एएसएलवी और एसएलवी दोनों ही क्या कर सकते थे, छोटे-छोटे सैटेलाइट्स को, लगभग जिनका वज़न 150 किलोग्राम के आसपास होगा, उनको लो अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च कर सकते थे। इनके पास ये ताकत थी। अब आप देखोगे ये सारे रॉकेट नाइनटीन नाइन्टीज़ तक यहाँ पर ऑपरेट करते रहे, ये सीन में आ चुके थे, वर्क कर रहे थे। लेकिन इन रॉकेट के बाद में एक दूसरा रॉकेट हम लोगों ने डेवलप किया, हमारे इसरो ने डेवलप किया। एसएलवी के बाद एएसएलवी, एएसएलवी के बाद में आ जाता है पीएसएलवी। अब पीएसएलवी जो कि अभी न्यूज़ में है, इसको हम लोग जानते हैं पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के नाम से। अच्छा, इसको पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल क्यों बोला जाता है, आओ मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहली बात, जब आप लोग यहाँ पर अर्थ को देखते हो ना, अर्थ का फिगर देखोगे तो ऊपर आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ और नीचे देखने को मिलेगा साउथ। ऊपर नॉर्थ पोल हो गया, नीचे साउथ पोल हो गया। जब हम लोग किसी सैटेलाइट को इस पोल पर लॉन्च करते हैं, कहाँ पर, इस पोल पर लॉन्च करते हैं, तो बेसिकली उस पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का इस्तेमाल किया जाता है। तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल क्या करता है, जो हमारे पोल्स हैं ना उसके ऊपर सैटेलाइट को लॉन्च करने में मदद करता है। सिंपल बात हो गई। अब देखो पीएसएलवी के बारे में अगर हम देखें तो पीएसएलवी को सबसे पहली बार लॉन्च किया गया था 1994 में और ये इसरो का मेन रॉकेट है और अभी भी मेन रॉकेट है। आप देखोगे हमने पीएसएलवी के अंदर पहले के कंपैरिजन में बहुत सारे इंप्रूवमेंट कर दिए हैं, बहुत सारे सुधार किए हैं। जो पीएसएलवी है ये अभी भी बहुत ज़्यादा विश्वसनीय रॉकेट है, इस पर इसरो बहुत विश्वास करता है। आप देखोगे लगभग अगर हम सपोज करें, एक एग्जांपल देखें, जो 54 फ्लाइट्स अगर इसकी हुई हैं तो इसमें से 52 सक्सेसफुल हुई हैं। इसने अपने ज़्यादातर मिशंस बिल्कुल सक्सेसफुली यहाँ पर कंडक्ट किए हैं। और चंद्रयान वन जो 2008 में लॉन्च किया गया था, मार्स ऑर्बिटर मिशन जो 2013 में लॉन्च किया गया था, ये सब आप देखोगे तो ये सब के सब पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के माध्यम से ही किए गए हैं। तो इसरो के पास में आज के टाइम पर दो व्हीकल्स प्रोमिनेंटली देखने को मिलते हैं, एक तो पीएसएलवी जिसके बारे में अभी हमने देखा, फिर दूसरा आपको देखने को मिलता है जीएसएलवी। पीएसएलवी के बाद में आ जाता है जीएसएलवी। तो स्टार्टिंग से अगर हम लोग एक बार रिवीजन लें तो सबसे पहले एसएलवी आया, देन एएसएलवी आया, देन पीएसएलवी आया। नाउ अब बात करते हैं जीएसएलवी की। जीएसएलवी की फुल फॉर्म है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। और ध्यान रखना पीएसएलवी से ज़्यादा पावरफुल है जीएसएलवी। ये थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल रॉकेट है, इसके अंदर बूस्टर बड़े-बड़े लगा रखे हैं और अभी तक का आप कह सकते हो मोस्ट पावरफुल रॉकेट है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा दम है। कितना दम है कि दस हज़ार, ध्यान से सुनना, दस हज़ार किलोग्राम की सैटेलाइट को लेकर ये लो अर्थ ऑर्बिट तक पहुंच सकता है, इतनी पावर है इसके अंदर। और इसी का जो मार्क थ्री वाला वर्जन है ना, G S L V mark three, वो अपने आप में और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट देखने को मिल जाता है। ये बात आपको क्लियर हुई, P S L V G S L V समझ में आया। अच्छा एक बात और, पी एस एल वी तो आपने समझ लिया था कि वो पोलर यानी पोल्स पर मूव करता है, इस वजह से उसको हम लोग पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बोलते हैं। अब ये बताओ इसको हम लोग जी एस एल वी क्यों बोलते हैं, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इसको क्यों बोलते हैं, तो उसको समझो। मैं आपको वो एक बार एक पिक्चर दिखा देता हूँ, उस पिक्चर में आपको वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक सेकेंड रुकना, यहाँ पर आपको एक पिक्चर देखने को मिलेगा। पी एस एल वी आपको समझ में आ गया क्योंकि वो पोल्स पर लॉन्च होता है। जी एस एल वी की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो वो जो जी एस एल वी है वो अर्थ से थोड़ा बाहर जो हमारा ऑर्बिट होता है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट पृथ्वी से कितना दूर होता है, छत्तीस हज़ार किलोमीटर। ये मीटर लिखा हुआ है, इसको किलोमीटर कर लेना, किलोमीटर पर छत्तीस हज़ार किलोमीटर की दूरी पर यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो ऑर्बिट आपको देखने को मिलता है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, इस पर्टिकुलर ऑर्बिट पर सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है जी एस एल वी के माध्यम से। आई होप आपको P S L V, G S L V समझ में आ गया है। जब आप रॉकेट देखोगे ना तो यह है पी एस एल वी, और पी एस एल वी से पावरफुल हो जाता है जी एस एल वी, और जी एस एल वी से भी ज़्यादा पावरफुल होता है G S L V mark three. इनके बूस्टर्स जो हैं आप देखोगे बहुत बड़े-बड़े बूस्टर्स होते हैं क्योंकि इन्हीं का ही मेजर काम है, यही यहाँ पर रॉकेट को पावर देते हैं। ये कहानी क्लियर हो गई। अब उसके बाद हम लोग एक चीज़ की और डिमांड करते हैं, वो है एस एस एल वी यानी स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। क्योंकि सभी चीज़ हमारे पास में अवेलेबल है, लेकिन अभी तक क्या है ना, कहीं पर हम लोग हज़ार किलोग्राम की सैटेलाइट को लॉन्च कर रहे हैं, कहीं पर दस हज़ार किलोग्राम की सैटेलाइट को लॉन्च करने की पावर है, इतनी पावर हमारे पास में है। लेकिन ये बताओ अगर हमें कोई छोटी सैटेलाइट लॉन्च करनी है उसके लिए क्या करें? तो उसके लिए एस एस एल वी की डिमांड की जाती है, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, क्योंकि अगर छोटी सैटेलाइट भी लॉन्च करनी है तो उसके लिए हम P S L V, G S L V ना भेजकर ये वाला रॉकेट भेज सकें। तो एस एस एल वी भी यहाँ पर एक डिमांड आपको देखने को मिलेगी। एस एस एल वी का मतलब है बहुत सस्ते दाम में हम लोग सैटेलाइट्स को लगभग 500 किलोग्राम तक की सैटेलाइट्स को लॉन्च कर सकें। समझ में आई बात, ठीक है ना। तो ये छोटी मोटी सैटेलाइट्स को स्पेस में लेकर जा सकता है। देन इसके बाद में एक और काम किया जा रहा है, वो है रीयूजेबल रॉकेट या फ्यूचर रॉकेट। जैसे मैंने आपको बताया कि अभी जो यहाँ पर एन एस एल वी बना रहे हैं ना हम लोग, जो नया बना रहे हैं एन जी एल वी यानी नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल, वो भी बेसिकली यहाँ पर उसको दोबारा से उपयोग किया जाता है, किया जा सकता है, दोबारा से रीयूज़ किया जा सकता है। वैसे ही आपको देखने को मिलेगा एक ही एक होता है रीयूजेबल रॉकेट, मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि हम लोग अभी रॉकेट लॉन्च करते हैं ना तो वो जो रॉकेट है बेसिकली सैटेलाइट को लॉन्च करने के बाद में वो कूड़ा बन जाता है, वो अंतरिक्ष का कचरा बन जाता है। तो हम लोग रीयूजेबल रॉकेट के ऊपर काम कर रहे हैं। और आपको पता होना चाहिए कि इसरो ने रीयूजेबल रॉकेट को डेवलप भी कर लिया है और इसरो ने यहाँ पर इसको डेवलप किया है, नाम दिया है R L V T D, reusable launch vehicle technology demonstrator, जिसको सक्सेसफुली टेस्ट भी किया गया था साल 2016 में, जहाँ पर रॉकेट जाएगा अंतरिक्ष में, वापस आ जाएगा सैटेलाइट को लॉन्च कर कर, उसको हम लोग वापस से यूज़ कर पाएंगे। क्लियर हो गई बात? नाउ आगे आते हैं। अब आपसे अगर कुछ भी क्वेश्चन बन जाए तो आराम से आप लोग सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले वाले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से रिलेट कर पाओगे। यहाँ पे हम लोग थोड़ा पोल्यूशन वगैरह के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो बात क्या की जा रही है, केंद्र सरकार मदद करने वाली है कि हम लोग पैडी स्ट्रॉ पैलेट यूनिट्स को बनाएंगे ताकि स्टबल बर्निंग को रोका जा सके। मतलब क्या है समझते हैं। देखो स्टबल बर्निंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपको पता होगा जो पराली है ना, जो हमारा क्रॉप रेसिड्यू होता है, क्रॉप के बाद जो वेस्ट बचता है, उस फसल को सॉरी उस वेस्ट को हम लोग जला देते हैं। अब वो जो फसल, वो जो वेस्ट है बेसिकली वो पंजाब हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा जलाया जाता है, फार्मर्स जलाते हैं उसको। तो जलाने से बहुत सारा पोल्यूशन निकलता है, बहुत सारी हार्मफुल गैसेस उसमें से निकलती हैं। तो इसका एक सोल्यूशन लाने को लेकर हमेशा से ही चर्चा रहती है। तो पिछले साल पूसा डिकम्पोजर लेकर आया गया था, आपको याद होगा। लेकिन अभी यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ये पराली है ना, इसका एक अच्छा सोल्यूशन हो सकता है, और वो सोल्यूशन ये होगा कि इस पराली का पैलेट बना दिया जाए। पैलेट क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। इस प्रकार से आपको ये पैलेट देखने को मिलेगा, ये बना दिया जाए और इसको बनाने के बाद हम लोग कोयले के अंदर इसका इस्तेमाल करें, जिससे कि पोल्यूशन जो है वो और कम होगा। देखो अब सर्दियाँ आ रही हैं, सर्दियाँ आ रही हैं तो अब आपको ये स्टबल बर्निंग जो है ज़्यादातर देखने को मिलने वाली है। पंजाब हरियाणा के अंदर ऑलरेडी स्टबल बर्निंग एक उच्च स्तर पर देखने को मिलती है। इसी चीज़ को देखते हुए हमारी यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने अनाउंसमेंट किया है पचास करोड़ रुपए की एक स्कीम के बारे में।
50 करोड़ रुपए यहाँ पर खर्चे जाएंगे एक स्कीम के ऊपर, जहाँ पर फोकस ये होगा कि हम लोग एंटरप्रेन्योर्स को थोड़ा सा और ज़्यादा इंसेंटिवाइज करेंगे, उनको ये पैसा दिया जाएगा ताकि वो इस पैडी स्ट्रॉ से पैलेट बना लें। पैलेट जो कि मैंने अभी आपको पिक्चर के अंदर दिखाया। अब जो ये पैडी स्ट्रॉ देखने को मिलेगा, ये जो आपको पराली देखने को मिलेगी, इससे जब पैलेट बनाया जाएगा तो उस पैलेट का करेंगे क्या, तो उस पैलेट को हम लोग कोयले के साथ में मिक्स कर देंगे। आपको पता होगा जो थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं ना, जहाँ पर बिजली को बनाया जाता है, तो बिजली कैसे बनती है, कोयले को बर्न करने के बाद में, कोयले को जलाने के बाद में बन रही है। तो कोयले के साथ में ही अगर हम लोग पैलेट को जला दें तो ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, है ना। पैलेट को हम लोग कोयले के साथ में मिक्स कर दें, अगर पैलेट को कोयले के साथ में मिक्स करेंगे तो एक सोल्यूशन नज़र ये आएगा कि कोयले का उपयोग थोड़ा सा कम हो जाएगा, कोयले की जो यूज़ है ना वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोग पैलेट का भी इस्तेमाल कर रहे होंगे, जिससे कोयले की वजह से जो हो रहा प्रदूषण है, जो पोल्यूशन हो रहा है, वो भी कम हो जाएगा। तो ये यहाँ पर टेक्निक लेकर आई जा रही है। तो सरकार क्या कर रही है, 50 करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट कर रही है। अनाउंसमेंट ऑलरेडी कर दिया गया है कि जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, उनको ये पैसा दिया जाएगा ताकि वो क्या कर सकें, इस पैडी स्ट्रॉ से पैलेट को बना सकें। बाकी इस पैलेट का उपयोग हम लोग थर्मल पावर प्लांट के अंदर, कोयले के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से कोयले की खपत कम हो जाएगी और उसकी वजह से पोल्यूशन काफ़ी कम हो जाएगा। वो बात यहाँ पर रखी जाती है। बाकी फिर किस प्रकार से पैसा दिया जाएगा, कब कब दिया जाएगा, वो बातें रखी जा रही हैं, वो आपके लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। बस खाली आप लोग टू द पॉइंट कॉन्टेक्स्ट समझो कि एग्जैक्टली आर्टिकल में क्या बोला गया है। अब एक और चीज़ निकल कर आती है, सर ये स्टबल पॉल्यूशन या फिर सॉरी स्टबल बर्निंग जो है ना, ये एग्जैक्टली क्या है, इसको थोड़ा समझना होगा। इसके ऊपर आपके पास में एक प्रॉपर नोट्स हमेशा रेडी होने चाहिए, क्योंकि हर साल ये न्यूज़ में रहता है, तो आपसे पॉसिबिलिटी है कि इसको लेकर भी क्वेश्चन बन सकता है। तो आओ स्टबल बर्निंग के बारे में थोड़ी सी बातें हैं जो कि हम लोग जान लेते हैं। स्टबल जिसको हम लोग पराली के नाम से भी जानते हैं, तो ये जो पराली है ना, अब क्या होता है कि आप देखोगे हमारा क्रॉप रेसिड्यू है, फसल की कटाई के बाद में बचा हुआ वेस्ट है, उसको जला दिया जाता है और अगर उसको जला दें तो इससे पोल्यूशन बहुत होता है। देखो यहाँ पर होता यह है कि हमें अगली फसल लगानी है, है ना। अब अगली फसल लगानी है तो जल्द से जल्द ये वाली फसल साफ़ करनी होगी, इसकी कटाई करने के बाद में जो इसका वेस्ट बचा हुआ है वो साफ़ करना होगा। अब जो वो कूड़ा बचा हुआ है उसको साफ़ करने का एक अच्छा और आसान तरीका हमारे फार्मर्स जो है ना हरियाणा पंजाब के अंदर, उनको यही लगता है कि वो उसको जला दें, और ऐसा बहुत लंबे समय से हो रहा है क्योंकि एक बहुत आसान तरीका है और चीपेस्ट वे भी है, बहुत सस्ता तरीका है, इसमें कोई खर्चा नहीं है, इकट्ठा करा जला दिया। लेकिन यहाँ पर दिक्कत यह है कि इसको जलाने से बहुत सारा पॉल्यूशन होता है, बहुत सारी हार्मफुल गैसेस निकलती हैं जो कि अपने आप में एनवायरनमेंट को तो नुकसान पहुंचा ही रही हैं, तो एनवायरनमेंट के साथ साथ जो ह्यूमन बींग्स हैं उनकी हेल्थ को भी डैमेज हो रहा है, उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम डैमेज होता हुआ नजर आएगा। तो ये प्रॉब्लम्स करेंट टाइम पर बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। अब दिक्कत ये आती है, और जानना भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे मेंस में पूछा जा सकता है, स्टबल बर्निंग जो हो रही है ना, इसके पीछे के मेन कारण क्या है, इसके पीछे का कॉज क्या है।
सबसे पहला कारण है टेक्नोलॉजी। देखो जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ रही है, नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं और अभी यहाँ पर एक नई मैकेनाइज्ड हार्वेस्टिंग आपको देखने को मिलेगी, नई नई टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी जिससे फसल की कटाई होती है। अब नई टेक्नोलॉजी से जब फसल की कटाई होती है ना, तो इसमें कुछ इंचेस स्टबल के बच जाते हैं। आपने पराली की कटाई करी तो हुआ क्या कि मशीन से कटाई कर दिया आपने। अब मशीन से कटाई करने के बाद में कुछ इंचेस तक यहाँ पर वो जो स्टबल है वो वहीं रह गई। अब कुछ इंचेस तक वहीं रह गई तो उसको जला दिया जाता है। इससे क्या होता है ना, बहुत सारा क्रॉप रेसिड्यू इकट्ठा हो जाता है। पहले तो हम लोग इसका इस्तेमाल कर लेते थे अलग अलग जगह पर कुकिंग के पर्पज़ से, अपने जानवरों को गर्म करने के लिए, मतलब अपने जानवरों को गर्म रखने के लिए उनके आसपास जला दिया जाता था। तो इस प्रकार से पहले तो उपयोग कर लिया जाता था। लेकिन अब यहाँ पे आप देखोगे ना, सिचुएशन ये है कि ये सारे ही तरीके बहुत पुराने हो चुके हैं और जलाना अपने आप में ही बहुत खतरनाक हो चुका है, क्योंकि जलाने से इसमें से निकलेंगी बहुत सारी गैसेस। अब आप कहोगे सर इतनी देर से गैसेस गैसेस करो, कौन सी गैसेस निकल सकती हैं? तो यहाँ पर ये देखो, बहुत सारी टॉक्सिक पॉल्यूटेंट्स जैसे कि मीथेन हो गया, कार्बन मोनोक्साइड हो गया, वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया, उसके बाद कार्सिनोजेनिक पॉलीएल्किलिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन हो गया। तो ये यहाँ पर पॉल्यूटेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि स्टबल बर्निंग से रिलीज़ होते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में। और अगर ये एटमॉस्फेयर में रिलीज़ हुए तो एटमॉस्फेयर को तो डैमेज करेंगे ही, साथ ही साथ में जो ह्यूमन हेल्थ है ना उनको भी यहाँ पर बुरी तरह से अफेक्ट करेंगे। तो पहला तो कारण आपको ये समझ में आया स्टबल बर्निंग का। दूसरा आपको देखने को मिलेगा कि इस स्टबल बर्निंग से जो सॉइल की फर्टिलिटी है वो ख़राब हो जाती है। मतलब आप जितनी पराली को जलाओगे ना, इससे मिट्टी के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं ना वो ख़त्म हो जाएंगे, मिट्टी के अंदर जो नमी है ना वो ख़त्म हो जाएगी। ये यहाँ पर एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। तो आपको हो गया अभी तक कोई सोल्यूशन नहीं लेकर आया गया। पिछले साल हमने काफ़ी बात करी है इसके बारे में, वो है पूसा डिकम्पोज़र। पूसा डिकम्पोज़र क्या करेगा, इस स्टबल को गला देगा। आपको क्या करना होगा, इस पूसा डिकम्पोज़र को अपनी पराली के ऊपर छिड़क देना है। कुछ दिनों के अंदर वो पराली गल जाएगी, बेकार हो जाएगी, मतलब ख़त्म हो जाएगी। तो साइंटिस्ट ने यहाँ पर इस बायो डिकम्पोज़र को डेवलप किया है जिसको नाम पूसा डिकम्पोज़र दे दिया गया, ठीक है ना। अब आप देखोगे पूसा डिकम्पोज़र बेसिकली क्या है, ये कैप्सूल की फॉर्म में मिलता है। अब कैप्सूल की फॉर्म में मिलेगा, इसका हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाता है, देखो यहाँ पर इन कैप्सूल से हम लोग एक लिक्विड बना पाएंगे। जो कैप्सूल है इसका इस्तेमाल करके एक लिक्विड बनाएंगे और वो जो लिक्विड होगा ना उसको हम लोग अपनी पराली के ऊपर छिड़क देंगे। आठ से दस दिनों के अंदर वो जो पराली है वो पूरी तरह से गल जाएगी, वो स्टबल गल जाएगी। तो ये यहाँ पर इस प्रकार से उपयोग किया जाता है। कितने टाइम पर डिकम्पोज होगी, तो एटलीस्ट यहाँ बोला जाता है चलो बीस दिन लग जाएंगे, आठ से दस दिन वैसे बोला जाता है, लेकिन बीस दिन भी लग सकते हैं इस प्रोसेस को पूरी तरह से ख़त्म होते होते। और ये जो पूरी पराली है वो डिकम्पोज हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। इसके अपने आप में ही बहुत सारे बेनिफिट्स, बहुत सारे फ़ायदे नज़र आते हैं। सबसे पहला, जैसे आप पहले स्टबल को जला देते थे तो जलाने से मिट्टी का उपजाऊपना, मिट्टी के अंदर नमी, ये सब खत्म हो जाती थी। लेकिन जब आप डिकम्पोज़र का इस्तेमाल करोगे तो इससे मिट्टी की जो फर्टिलिटी है वो अपने आप में और ज़्यादा इम्प्रूव होगी, बेटर होगी।
और साथ ही साथ में हमारे मिट्टी को और ज़्यादा बेटर करेगी, जिससे आने वाले टाइम पर जो फसल है वो और ज़्यादा ग्रो करती हुई नज़र आएगी। तो ये यहाँ पर इसके आपको बेनिफिट्स भी नज़र आते हैं। तो ये था पूरा स्टबल बर्निंग का टॉपिक। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको अपने पास में नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लेना। देखो एक बात और, जब भी आप लोग यहाँ पर इस पीडीएफ को डाउनलोड करते हो ना टेलीग्राम से, तो जो भी नए लोग हैं मैं उनके लिए बता रहा हूँ, पुराने वालों को सबको पता है। तो आप लोग यहाँ पर एक ऐप को डाउनलोड कर लेना जिसको हम लोग एडोब एक्रोबेट के नाम से जानते हैं। तो प्ले स्टोर पर आपको ये ऐप मिल जाएगा। उस ऐप में इस पीडीएफ को जब आप लोग ओपन करोगे तो आपको इस प्रकार से येलो वाले सिंबल्स मिलेंगे। इस पर जैसे आप टैप करोगे तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसको आप अपने पास में कॉपी पेस्ट करना चाहते हो या इसके नोट्स बनाना चाहते हो, जैसे भी आपके लिए कंफर्टेबल रहे वैसा आप कर सकते हो। तो आप कहोगे एडिट वगैरह कैसे किया जा सकता है, तो आप जैसे यहाँ पर इसको ओपन करोगे ना, ओपन करोगे तो नीचे स्क्रॉल मत करना, ओपन करते नीचे स्क्रॉल मत करना। स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि ये जो थ्री डॉट्स हैं ये गायब हो जाएंगे। तो स्क्रॉल मत करना, बस खाली ओपन करना। ओपन करते इसको ऐसे ही छोड़ देना। आपको ये थ्री डॉट्स दिखेंगे, इस पर आप टैप करोगे तो ये सारी इन्फॉर्मेशन एडिट हो पाएगी, आप इसको कॉपी पेस्ट कर पाओगे। समझ में आई बात? आगे आते हैं। नाउ यहाँ पर आता है अगला आर्टिकल। इस वाले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से अगेन रिलेट कर पाओगे, क्योंकि जो भी जानवर न्यूज़ में होते हैं, इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ न्यूज़ में होती हैं, उनको लेकर क्वेश्चन बन जाता है। तो अभी स्नो लेपर्ड न्यूज़ में है, बर्फ़ में रहने वाला जो लेपर्ड है वो न्यूज़ में है। दिक्कत क्या है, देखो अरुणाचल प्रदेश के अंदर एक नेशनल पार्क है, वैसे बहुत सारे हैं, एक नेशनल पार्क है नमदफा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व भी है ये। तो यहाँ पर स्नो लेपर्ड पाया जाया करता था, यानी कि स्नो लेपर्ड पाया जाता है ऐसा यहाँ पर बोला गया, लेकिन अभी तक स्नो लेपर्ड देखने को नहीं मिला क्योंकि कोई एविडेंसेस नहीं मिले। अब ये बात हमने पहले कैसे बोल दी थी फिर कि स्नो लेपर्ड यहाँ पर देखने को मिला है, तो कुछ लोग थे जिन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ दिए थे, जिनको एक स्किन मिली थी, एक व्यक्ति थे जिनके पास में स्किन थी स्नो लेपर्ड की, है ना। तो उन्होंने बताया कि हाँ देखो यहाँ पर स्नो लेपर्ड देखने को मिलता है नमदफा नेशनल पार्क के अंदर। तो कुछ लोगों की बातों के ऊपर ही यहाँ पर बोला यह जा रहा था कि हाँ स्नो लेपर्ड आपको देखने को मिलेगा नमदफा नेशनल पार्क में। लेकिन हुआ क्या, रिसेंटली जिन व्यक्ति के पास में वो जो स्किन थी ना, उनके घर में आग लग गई थी। तो आग लग गई थी तो वो स्किन भी वहीं पर ख़त्म हो गई। तो वो जो एक एविडेंस था वो भी यहाँ पर ख़त्म हो गया है। तो दिक्कत यही है, क्या यहाँ पर स्नो लेपर्ड वाकई में है या नहीं है, ये आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इसको हम लोग यहाँ पर माउंटेन घोस्ट के नाम से भी जान रहे हैं क्योंकि अभी तक ये देखने को मिला नहीं है। कहाँ पर? नमदफा नेशनल पार्क के अंदर। वैसे तो स्नो लेपर्ड होते हैं, आपको अलग अलग जगह पर देखने को मिल जाते हैं। अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं ये नमदफा नेशनल पार्क की बात कर रहे हैं अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तो ये जो आपको बिग कैट देखने को मिल रही है, तो इसकी एक स्किन पाई गई थी, उसके सर्वे के बेसिस पर ही बोला गया था कि हाँ भैया चलो यहाँ पर स्नो लेपर्ड है। कुछ लोग थे जिनके बेसिस पर, जिनकी बातों पर यहाँ पर बोला गया था, उन्होंने देखा था। तो बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो ये बोला जा रहा था कि स्नो लेपर्ड यहाँ पर पाया जाता है।
क्योंकि ये एरिया कुछ इस प्रकार से आपको एक ऊंचाई पर देखने को मिलेगा और स्नो लेपर्ड के लिए काफ़ी सूटेबल देखने को मिलेगा। लेकिन बाद में एनालिसिस के दौरान पता ये चलता है कि जो भी व्यक्ति थे ना, आप देखोगे वो जो एविडेंसेस थे वो थोड़े से कमज़ोर पड़ते हुए चले गए। एक जगह पर जहाँ पर स्किन थी तो उनके घर में आग लग गई, वो स्किन यहाँ पे वहीं पर ख़त्म हो गई, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो जो वाइल्ड लाइफ ऑफिशियल्स आपको देखने को मिलेंगे अरुणाचल प्रदेश में, वो अभी भी यहाँ पर इस सर्वे के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, क्या वाकई में स्नो लेपर्ड प्रेजेंट है नमदफा नेशनल पार्क के अंदर या नहीं। तो इसके ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा वेट किया जा रहा है, इसके ऊपर थोड़ा सा और ज़्यादा एनालिसिस किया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये आने वाले टाइम पर हम लोग को थोड़ी सी बातें पता चलने वाली हैं। नाउ फाइनली ये तो आपने करंट इशू पढ़ा जो कि कुछ खास ऐसा नहीं है एग्जाम के लिए, यहाँ पर कुछ चीज़ें हो सकती हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट, लेकिन वो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी ना, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस किया है तो आप कह सकते हो कि आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है स्नो लेपर्ड को लेकर, या फिर यहाँ पे नमदफा नेशनल पार्क के बारे में चर्चा हो रही है उसको लेकर क्वेश्चन बन सकता है। तो करंट अफेयर क्या था ये आपने समझा। अब स्टैटिक पोर्शन से इसको लिंक करते हैं। आओ समझते हैं स्नो लेपर्ड के बारे में। स्नो लेपर्ड का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? साइंटिफिक नेम है पेंथेरा उंकिया। अब स्नो लेपर्ड बेसिकली एक टॉप प्रीडेटर है। माउंटेन इकोसिस्टम की बात करें, पहाड़ी इलाके में रहता है, नाम ही स्नो लेपर्ड है, बर्फ़ में रहना पसंद करता है। तो बेसिकली वहाँ पर आप देखोगे ना तो जो छोटे मोटे जानवर हैं उनको खाने का काम करता है, तो उस पर्टिकुलर एरिया में एक प्रीडेटर का काम ये करता है। कहाँ कहाँ पर पाया जाता है? तो माउंटेनियस रीजन्स जहाँ जहाँ पर होंगे। अब जहाँ जहाँ पर मतलब जैसे कि सेंट्रल और सदर्न एशिया वाला जो रीजन है, यहाँ पर जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे देखने को मिलेगा। साथ ही साथ में वेस्टर्न हिमालयाज़ की अगर हम लोग बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। ईस्टर्न हिमालयाज़ की बात करें, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। और अगर हम लोग देखें तो स्नो लेपर्ड कैपिटल भी है एक, मतलब दुनिया के अंदर, दुनिया की कैपिटल है स्नो लेपर्ड कैपिटल, जहाँ पर सबसे ज़्यादा स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं। वो बेसिकली आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? लद्दाख के अंदर हेमिस जो नामक जगह है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। बाकी जो हेमिस नेशनल पार्क है ना, ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ा नेशनल पार्क है इंडिया के अंदर। यहाँ पर आपको स्नो लेपर्ड की अच्छी खासी संख्या मिल जाती है। प्रोटेक्शन स्टेटस की जब हम लोग बात करते हैं तो स्नो लेपर्ड आईयूसीएन के अंदर वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर रखा गया है। ध्यान रखना, वल्नरेबल कैटेगरी में मतलब इसकी पॉपुलेशन थोड़ी सी है, लेकिन फिर भी यहाँ पर खतरे में है। इसको बचाना थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि नहीं बचाएंगे तो ये प्रजाति ख़त्म हो जाएगी। बाकी साइट्स के अंदर, साइट्स मतलब convention on international trade of endangered species, तो साइट्स के अंदर इसको अपेंडिक्स वन के अंदर रखा गया है, यानी कि इसको इंटरनेशनल जो ट्रेड होता है, जो इंटरनेशनल व्यापार होता है, उसके ऊपर बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं।
बाकी यहाँ पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर इसको शेड्यूल वन में रखा गया है, मतलब इसको एक हाई प्रोटेक्शन देने के बारे में बातचीत की गई है। बोला जाता है कि अगर कोई इसकी हंटिंग वगैरह करेगा तो उसके ऊपर पेनल्टी चार्ज की जाएगी। बाकी इस लेपर्ड को बचाने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स हमारी सरकार ने चलाए हैं। जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्नो लेपर्ड को बेसिकली यहाँ पर आइडेंटिफाई किया है कि जो हिमालयाज़ है ना, वहाँ की एक इंपॉर्टेंट स्पीशी है ये स्नो लेपर्ड। इसी चक्कर में स्नो लेपर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए अलग अलग इनिशिएटिव स्टार्ट किए। भारत जो है ना आज के टाइम पर global snow leopard and ecosystem protection programme का ही हिस्सा है। हम इसका यहाँ पर एक पार्ट है साल 2013 से ही। उसके बाद हिमाल संरक्षक, ये बेसिकली एक कम्युनिटी वॉलंटियर प्रोग्राम है जो कि स्नो लेपर्ड को बचाने के लिए काम करता है। तो इस हिमाल संरक्षक का लॉन्च किया गया था अक्टूबर 2020 में। तो बेसिकली आप देखोगे ये काम भी किया जा रहा है स्नो लेपर्ड को बचाने के लिए। देन उसके बाद में ये सारी बात हो गई स्नो लेपर्ड को लेकर। अब बात करते हैं नमदफा नेशनल पार्क के बारे में। नमदफा नेशनल पार्क को लेकर ही चर्चा की जा रही है, वहाँ पर है या नहीं है इसको लेकर सर्वे के बारे में चर्चा की जा रही है। तो नमदफा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? ये बेसिकली आपको इंटरनेशनल बॉर्डर पर देखने को मिलेगा, इंडिया और म्यांमार। सपोज यहाँ पर इंडिया है, पीछे म्यांमार देखने को मिलेगा। इंडिया म्यांमार के बॉर्डर पर ही आपको ये नमदफा नेशनल पार्क देखने को मिल जाता है। अरुणाचल प्रदेश के अंदर जो चांगलांग डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर एग्जैक्टली देखने को मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, नमदफा नेशनल पार्क के अंदर आपको जो ये बिग कैट की स्पीशीज़ है ना, ये जो आपको यहाँ पर अलग अलग स्पीशीज़ देखने को मिलती हैं बिग कैट की, ये चारों स्पीशीज़ यहाँ पे पाई जाती हैं, यानी टाइगर, उसके बाद लेपर्ड, स्नो लेपर्ड और क्लाउडेड लेपर्ड, ये सभी प्रकार की स्पीशीज़ यहाँ पर पाई जाती हैं। और फिर उसके बाद में हुलॉक गिबों और जो एप की स्पीशीज़ हैं वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क के अंदर। और इनसे भी रेलिवेंट बात यह है कि बस खाली आप नाम ज़रूर से ध्यान रखना कि नमदफा नेशनल पार्क कौन से स्टेट को बिलोंग करता है, तो ये बेसिकली अरुणाचल प्रदेश में आपको नज़र आता है। सिंपल हो गया। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। देन बिजनेस पेज पर आते हैं। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल को कवर करेंगे। देखो यहाँ पर कोई भी आर्टिकल काम का नहीं है, इकलौता आर्टिकल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, फूड प्राइसेस को लेकर बात करता है। पिछले महीने सितंबर के महीने में जो खाने पीने के दाम है ना, मतलब खाने पीने का जो सामान है, फूड प्राइसेस हैं, वो बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ होते हुए नजर आए। अभी तक का सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन देखने को मिला है पिछले मंथ में। तो उसी को लेकर यहाँ पर एक डेटा दिया गया है। आओ मैं आपको एक दूसरे आर्टिकल से इस डेटा को समझाता हूँ कि आखिरकार ये क्या-क्या दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। नाउ आपको यहाँ पर ये वाला पिक्चर नज़र आ रहा होगा, क्या बात की जा रही है यहाँ पे आप देख पाओगे। तो पिछले महीने यानी कि जो हमारा सितंबर का मंथ था ना, उस महीने में आप देखोगे जो इन्फ्लेशन है वो अपने आप में बहुत ज़्यादा था, यानी कि इन्फ्लेशन लगभग आपको 7.41% का देखने को मिला है। लेकिन ये बेसिकली सीपीआई इन्फ्लेशन है। और कल ही मैंने आप लोगों को, अगर आप लोगों को सीपीआई, डब्ल्यूपीआई, इन्फ्लेशन क्या होता है, क्या कारण है, ये सारी बातें जाननी है तो कल का वीडियो ओपन करना और स्टार्टिंग में सबसे पहला आर्टिकल मैंने आपको इन्फ्लेशन के बारे में ही पढ़ाया है। सीपीआई क्या होता है, डब्ल्यूपीआई क्या होता है, कैसे मेजर करते हैं, वो सारी बातें मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताई हैं।
तो 7.41% आपको ये रिटेल इन्फ्लेशन देखने को मिला पिछले महीने यानी सितंबर के मंथ में। लेकिन यहाँ पे हम बात करते हैं फूड की, खाने पीने के सामान की, तो इसके दाम और ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आए हैं। आप देखोगे तो एक्सपर्ट्स का क्या कहना है कि पिछले महीने ये दाम क्यों इतने बढ़े, उसके पीछे का रीज़न क्या है, मतलब पिछले महीने महंगाई क्यों इतनी बड़ी देखने को मिली, उसके पीछे के कुछ कारण है ना, वो कारण क्या है। नंबर वन कारण, सबसे पहला कारण है कि भैया पिछले साल जो फूड प्राइसेस है वो बहुत ज़्यादा थे। आप देखोगे जो सब्जियां हैं उनकी प्राइसेस के अंदर 18% से बढ़ोतरी देखने को मिली थी, मसालों के अंदर 16% से, जो सीरियल्स और प्रोडक्ट्स थे उनके अंदर 11% से, और जो दूध वाले आइटम्स थे उनके अंदर 7% से। मतलब इन सभी के दाम पिछले महीने बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ होते हुए नज़र आए थे। एक तो कारण ये था जिसकी वजह से इन्फ्लेशन पिछले महीने बढ़ा। दूसरा आप देखोगे फैक्ट्री का आउटपुट कम हो गया था। फैक्ट्री का आउटपुट कम होने का मतलब यह है कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे माइनिंग इंडस्ट्री हो गई, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हो गई, ये सभी इंडस्ट्रीज़ बुरी तरह से अफेक्ट हो गई हैं। इन इंडस्ट्रीज़ ने ज़्यादा कुछ काम किया नहीं है, इन पे से ज़्यादा आउटपुट निकल कर आया नहीं है, ज़्यादा प्रोडक्शन यहाँ पर किया नहीं है। तो इसकी चक्कर में भी आप देखोगे पिछले साल इन्फ्लेशन थोड़ा ज़्यादा, सॉरी पिछले महीने इन्फ्लेशन थोड़ा ज़्यादा रहा। फिर बात आती है तीसरा पॉइंट, लोअर एक्सपोर्ट्स, यानी पिछले महीने हमने एक्सपोर्ट भी बहुत कम किया है। दुनिया भर में स्लो डाउन चल रहा है, रशिया यूक्रेन के वॉर की वजह से, इन्फ्लेशन की वजह से, बहुत सारे कारण की वजह से, तो हम इतना एक्सपोर्ट कर भी नहीं पाए, उसकी वजह से हमारा रेवेन्यू जनरेट नहीं हो पाया। आप देखोगे तो इसकी वजह से भी जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ता हुआ नजर आया। तो ये कुछ यहाँ पर की रीजंस बताए गए हैं इन्फ्लेशन के, जो कि पिछले महीने देखने को मिले हैं। क्लियर हो गई बात, सिंपल हो गई बात। नाउ आगे चलते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पर। नाउ Editorial की बात करें तो आज फ्राइडे है, फ्राइडे में Editorial अपने आप में कम आते हैं, आपको पता होगा, लेकिन आज एक Editorial बहुत अच्छा है। आप देखोगे बहुत लेंदी आर्टिकल है, फिर उसके बाद में एक Editorial यहाँ पर है, एक Editorial यहाँ पर है, मतलब हैं अच्छे खासे आर्टिकल हैं, उनको थोड़ा डिटेल से डिस्कस करेंगे। जो ये आपको आर्टिकल देखने को मिल रहा है वो हर फ्राइडे के अंदर एक इंटरव्यू आता है, दो व्यक्तियों के बीच में अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ को वो शेयर करते हैं, वो सारी बातें आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन एक आज बहुत अच्छा टॉपिक है, इसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको पता होगा हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है, तो आज का क्वेश्चन थोड़ा सिंपल सा है और इंटरेस्टिंग सा भी है, कम शब्दों में लिखना है। Indian society still encounters the problem of hunger and poverty. जो भारत के अंदर आपको इंडियन सोसाइटी देखने को मिलती है, इंडिया के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि इंडिया अभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है। जैसे भुखमरी अभी भी देखने को मिलती है, गरीबी अभी भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इसको लेकर आप क्या सोचते हो, यानी कि अभी भी भुखमरी गरीबी है, इतनी कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो इसके पीछे के रीजंस क्या हैं ये आपको बताना है, और क्या सजेशंस आपके हो सकते हैं इन पर्टिकुलर सिचुएशन को इम्प्रूव करने के लिए, वो आपको बताना है।
तो डेढ़ सौ शब्दों में आंसर लिखना है, ज़्यादा लेंदी नहीं लिखना है, सिर्फ डेढ़ सौ शब्दों में। और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing. जैसे आप लोग फुल फॉर्म लिखोगे आपको वो चैनल मिलेगा। लगभग बत्तीस से ज़्यादा हज़ार लोग जुड़े हुए हैं और एक दूसरे के आंसर्स को लिखते हैं, सॉरी एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू करते हैं, ठीक है ना, मैंने पहले भी ऐसे ही बोल दिया था। तो एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू करते हैं, तो सभी लोग आंसर्स वहाँ पे लिख रहे हैं। आप भी ये करना, आंसर को लिखना, सबमिट करना। और इससे फ़ायदा आपको बहुत कुछ होने वाला है। लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपको बता दूं कि जब आप आंसर लिखकर सबमिट करोगे ना, तो एक काम ज़रूर करना कि एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू करने की कोशिश करना। एटलीस्ट सभी लोग ये करा करो कि मैं दो आंसर्स को रिव्यू कर लूँ। अगर आप दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे, अगर सपोज एक व्यक्ति का आंसर रिव्यू हो चुका है तो आप उस आंसर को रिव्यू दोबारा मत करना, आप दूसरे का आंसर रिव्यू करो। तो इससे रिव्यूज़ जब होंगे ना तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा, आप वहाँ पे आंसर्स के अंदर पार्टिसिपेट करोगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आपके पास में बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कलेक्ट होंगे जो कि आपके पास में नहीं थे या आपकी थिंकिंग वहाँ तक नहीं पहुँची थी, तो उस प्रकार की जो थिंकिंग है वो डेवलप होने लगेगी जब आप लोग नए नए पॉइंट ऑफ व्यूज़ देखोगे। क्योंकि ब्रेन तभी इन्हेंस होता है, ब्रेन की कैपेबिलिटी तभी इन्हेंस होती है जब हम लोग ज़्यादा पढ़ते हैं, ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर देखते हैं। फिर उसके बाद में थर्ड पॉइंट में आप देखोगे तो एक फ़ायदा ये भी होगा, सामने वाले की आप मिस्टेक्स बता पाओगे अगर उनके आंसर में कोई मिस्टेक है तो, है ना, आप उनको मिस्टेक बता पाओगे कि आपको यहाँ यहाँ पर इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है। देखो किसी को भी ना आप डिस्करेज मत कर देना या फिर डीमोरलाइज मत कर देना, आप सिर्फ यहाँ पर सामने वाले को इंकरेज ही करना, क्योंकि इससे ग्रुप थोड़ा और बेटर तरीके से आगे बढ़ पाएगा। आते हैं Editorial पर। आज का जो पहला Editorial है ये दो राइटर्स के थ्रू लिखा गया है। यहाँ पर आप देख पाओगे एक हैं पूनम मुतरेजा, देन उसके बाद एक हैं सोनालदे देसाई। ये आपको दो राइटर देखने को मिलेंगे। इन्होंने टॉपिक चूज़ किया है, क्या इंडिया को एक पॉपुलेशन पॉलिसी की आवश्यकता है? करंट टाइम पर हमारी जनसंख्या लगातार बढ़ रही है, तो क्या इसको कंट्रोल करने के लिए कोई नीति चाहिए? तो इस पॉइंट ऑफ व्यू पर दोनों ही राइटर ने अपने पॉइंट्स, अपने विचार व्यक्त किए हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर सबसे पहले पैरा पर आता है। पहला पैरा ये बोलता है कि देखो इस साल अगर हम लोग बात करें तो यूनाइटेड नेशन ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी है। उस डेटा के अंदर हम लोग देखें तो वो ये बोला जा रहा है कि साल 2023 तक भारत चाइना को सरपास कर देगा, यानी कि भारत चाइना को पीछे कर देगा। कौन से मामले में? World world most populous country के मामले में। हम लोग अभी सेकंड नंबर पर आते हैं जहां पर दुनिया में सबसे ज़्यादा जनसंख्या देखने को मिलती है, लेकिन फर्स्ट नंबर पर कौन है? वो है चाइना। बोला यह जा रहा है 2023 तक हम चाइना को पीछे छोड़कर आगे निकल सकते हैं और दुनिया की मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन सकते हैं। ये एक डेटा के अकॉर्डिंग बताया गया। अब इंडिया का जब आप लोग पॉपुलेशन स्ट्रक्चर देखते हो ना, तो वो अपने आप में 2041 तक बहुत तगड़े पीक पर होगा। हम लोग बिल्कुल पीक पर होंगे 2041 तक, ऐसा यहाँ पर बोला गया।
लेकिन जब वो सिचुएशन होगी तो आप देखोगे उस उस टाइम पर जो वर्किंग एज पॉपुलेशन होगी, जो कि काम कर रही होगी, वो लगभग 59% के आसपास होगी। यानी कि वर्किंग एज पॉपुलेशन 59% के आसपास होगी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो इसी रिपोर्ट के आधार पर अब थोड़ा सा एनालाइज किया गया है, क्या इंडिया को ज़रूरत है एक पॉपुलेशन पॉलिसी की, भारत को पॉपुलेशन कंट्रोल करनी चाहिए, इसको लेकर कोई पॉलिसी लेकर आनी चाहिए। तो अब यहाँ पर ये राइटर इसके बारे में लिखती हैं। राइटर ने पहले यहाँ पर ये बोला कि देखो जो पूनम मुत्रेजा साहब हैं, सॉरी यहाँ पर ये जो महिला आपको देखने को मिल रही हैं, ये क्या बोलती हैं, इन्होंने बोला कि हम लोगों को ज़रूरत है किस चीज़ की, कि हम लोग जो फैमिली प्लानिंग करते हैं ना, फैमिली प्लानिंग करते हैं, इतने बच्चे होंगे, इस प्रकार से यहाँ पर फैमिली चलेगी, तो फैमिली प्लानिंग अप्रोच से हटकर हमें फैमिली वेलफेयर अप्रोच की तरफ आने चाहिए कि कैसे हम परिवार का कल्याण कर सकते हैं, कैसे परिवार और ग्रो हो सकता है आगे, कैसे परिवार कंट्रीब्यूट कर सकता है इंडिया के प्रति और ज़्यादा। तो फैमिली प्लानिंग अप्रोच की बजाय आप फैमिली वेलफेयर अप्रोच रखो। हमको फोकस ये करना चाहिए कि हम लोग मेन और वेमेन को कैसे एम्पावर करें, कैसे उनको और ज़्यादा पावर दी जाए, कैसे उनको अपनी चॉइसेस दी जाएँ, अपने हिसाब से वो चीज़ों को डिसाइड कर सकें, अपनी फर्टिलिटी डिसाइड कर सकें, हेल्थ वेलबींग के ऊपर उनके ऊपर काम किया जाए। क्योंकि जैसे जैसे फर्टिलिटी ड्रॉप होती है, यानी कि जैसे जैसे पॉपुलेशन कम होगी, इससे क्या होगा, लोगों का जो लाइफ स्पान है वो बढ़ेगा, और ऐसा हो भी रहा है। मतलब आप देखोगे पॉपुलेशन भले ही कम हो रही हो, अब क्या होगा, मतलब समझो बच्चे पैदा होने थोड़े से कम हो जाएं, तो अगर इससे बच्चे पैदा कम होंगे तो इससे क्या होगा कि दुनिया भर के अंदर जो लोग हैं वो बूढ़े होने लगेंगे, है ना, क्योंकि नई पॉपुलेशन हो नहीं रही होगी, नई पॉपुलेशन कम जनरेट हो रही होगी और लोग बूढ़े हो रहे होंगे। तो इससे दिक्कत ये होगी कि दुनिया भर की जो कंट्रीज़ हैं वो बूढ़ी हो रही होंगी। और आज के टाइम पर भी यही हो रहा है कि दुनिया भर के अंदर एक एजिंग देखने को मिल रही है। और अगर पॉपुलेशन थोड़ी सी थम जाए, यानी कि बच्चे पैदा जो हो रहे हैं ना वो थोड़े से और कम हो जाएं, तो इससे आप कह सकते हो कि दुनिया जो बूढ़े की होने की तरफ बढ़ रही है ना, उसके अंदर गति और बढ़, बढ़ जाएगी, वो स्पीड और बढ़ जाएगी, बहुत तेज़ी से यहाँ पर लोग बूढ़े होने लगेंगे। तो ये बेसिकली यहाँ पर बोला गया है। तो हमें क्या करना होगा, इस पर्टिकुलर इशू पर अच्छे से देखना होगा, हमें प्लानिंग करनी होगी अपने पॉपुलेशन को लेकर। एक प्लानिंग ये करनी होगी कि कैसे हम लोग उनको, यानी कि जो आने वाली टाइम की पॉपुलेशन है, जो बूढ़े होने वाले लोग हैं ना, उनकी कैसे हम लोग हेल्थ को केयर कर सकते हैं, उनकी हेल्थ के ऊपर कैसे ध्यान रखा जा सकता है। क्योंकि अभी के टाइम पर हम लोग इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, पॉपुलेशन पॉलिसी और यही सब वगैरह। आप ये नहीं देखते कि एक टाइम बाद एक बहुत अच्छी खासी पॉपुलेशन होगी जो कि ओल्ड एज कैटेगरी में होगी, तो उनकी कैसे केयर करनी है, आपको उस चीज़ के ऊपर भी फोकस करना होगा।
क्लियर हुई बात? देन उसके बाद में अब दूसरी राइटर जो है सोनाली देसाई, ये क्या बोलती हैं, देखो इनका क्या कहना है, इसको समझो। एक सेकेंड को जूम कर देता हूँ, यहाँ वाले पैरा पर हम लोग पढ़ रहे हैं। देखो इनका कहना है कि ये उस चीज़ के बारे में नहीं है कि मतलब पॉपुलेशन बड़ी हो या छोटी हो, ये चीज़ मैटर नहीं करती है। मैटर ये करती है पॉपुलेशन हेल्दी हो, स्किल्ड हो और प्रोडक्टिव हो। ये अपना में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पॉपुलेशन बड़ी हो छोटी हो इससे कोई मतलब नहीं, पॉपुलेशन कितनी स्किलफुल है, उनके पास में कितनी स्किल्स है, लोग हेल्दी रह रहे हैं या नहीं रह रहे हैं, लोग प्रोडक्टिव हैं या नहीं है, ये चीज़ें मैटर करती हैं। अगर हम लोग इस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं ना तो इन्हीं तीन चीज़ों की सबसे ज़्यादा कमी रहती है, क्योंकि हम लोग करेंट टाइम पर सिचुएशन देखें तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। मोर्टेलिटी बहुत देखने को मिलती है, कम उम्र में बच्चों की मृत्यु हो जाती है, महिलाओं की मृत्यु देखने को मिल रही है। तो ये चीज़ें, पहली बात हमें इन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल करना होगा। हमें ज़रूरत है कि इस चीज़ की कि हम लोग एक लेसन को लेकर चलें कि कैसे हमारी जो प्रेजेंट पॉपुलेशन है वो उसको हम लोग स्किलफुल बनाएं। यानी कि आप अगर जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए एक कोई पॉलिसी की बात कर रहे हो तो उसके ऊपर नज़र ना डालकर पहले आप ये नज़र डालो कि करेंट टाइम पर जो हमारे पास में जनसंख्या है कि उसको हम लोग कैसे और ज़्यादा स्किलफुल बना सकते हैं, कैसे उनको और ज़्यादा प्रोडक्टिव बना सकते हैं। और ये स्किलफुल बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डायरेक्टली हमारे इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूट करेगा। फिर उसके बाद में राइटर मेंशन करती हैं चाइना के बारे में। देखो चाइना से हम लोग काफ़ी सारे लेसन्स ले सकते हैं। अब लेसन्स मतलब ये है कि कुछ सीखना नहीं है कि चाइना से हम सीख ये सकते चाइना से ये सीख सकते हैं कि हमें क्या नहीं करना है जो चाइना ने किया था। चाइना ने कुछ गलतियां करी हैं जो कि हमें नहीं करनी है, वो क्या क्या है वो यहाँ पर राइटर बोलती हैं। देखो इन्होंने बोला कि चाइना ने एक समय पर अपने पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे कठोर कदम उठाए। वन चाइना पॉलिसी यहाँ पर इन्होंने इंप्लीमेंट कर दी, लागू कर दी। एक बच्चा ही आप कर पाओगे, इस प्रकार से यहाँ पर चाइना ने इसको लागू कर दिया। लेकिन अब देखोगे ना तो इनकी सिचुएशन ये हो गई है कि बुढ़ापा बहुत हो गया है, चाइना बूढ़ा हो चुका है, क्योंकि लोग बच्चे पैदा नहीं हो रहे हैं, लोग बूढ़े होते चले जा रहे हैं, तो क्या सिचुएशन होगी, बूढ़े लोगों की जनसंख्या जो है वो बढ़ जाएगी, वही हो रहा है। लेकिन सिचुएशन बहुत अल्टीमेट लेवल पर पहुंच गई है कि बहुत सारे लोग बूढ़े हो चुके हैं। तो अब चाइना को यहाँ पर चिंता हो रही है इस चीज़ को लेकर। तो चाइना अब क्या कर रहा है, अब ज़बरदस्ती लोगों के ऊपर फोकस कर रहा है, लोगों को इंकरेज कर रहा है कि आप दो बच्चे पैदा करो, मतलब आप बच्चे पैदा करो तो अब हम अब आपको इंसेंटिव देंगे, आपको बदले में पैसा देंगे आप अब बच्चे पैदा करोगे तो। इस प्रकार से सिचुएशन यहाँ पर आ चुकी है चाइना के अंदर। तो आपको समझना होगा कि एक टाइम पर जो फर्टिलिटी रेट है ना, वो एक तरीके से चाइना ने बहुत ज़्यादा इसके ऊपर कंट्रोल किया, बहुत ज़्यादा कठोर कदम उठाए। लेकिन अब आप देखोगे तो सिचुएशन पूरी तरह से बदल चुकी है, यानी कि सिचुएशन पूरी एक तरह पलट चुकी है, बुढ़ापा ज़्यादा आ चुका है। तो उसके बाद ये लोग दोबारा से कदम उठा रहे हैं कि अब पॉपुलेशन को वापस से अपने लाइन पर लेकर आया जाए। फिर उसके बाद में राइटर बोलती हैं कि देखो दिक्कत यहाँ पर यह है कि अगर हम लोग बात करें चाइना के बारे में, हम लोग बात कर रहे हैं चाइना के बारे में सुन रहे हैं, तो चाइना में आपको एक सबसे बड़ी दिक्कत ये देखने को मिल जाती है कि जब पॉपुलेशन बढ़ रही है ना, तो उन बुढ़ापे वाले लोगों के हेल्थ के ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है, उनकी हैप्पी लाइफ के ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो हम लोग सीख ये सकते हैं कि इंडिया आने वाले टाइम के लिए सोच सकता है कि कैसे जो एजिंग पॉपुलेशन होगी, कैसे जो बूढ़े लोग होंगे उनको हम लोग कैसे ट्रीट करेंगे, उनके लिए कैसे एक अच्छी कंडीशन को रखेंगे, उनकी हेल्थ को कैसे मेंटेन करेंगे, है ना, उनके लिए कैसे एक हैप्पी लाइफ को मेंटेन करके रख सकते हैं। फिर उसके बाद में अगेन राइटर आती हैं, अब ये बोलती हैं कि देखो सबसे पहली बात, जब बात की जा रही है एल्डरली पॉपुलेशन की, बूढ़े वाले लोगों की, तो चाइना ने ना कोई भी पैसा, मतलब अगर चाइना अपनी लिटरेसी के ऊपर, पढ़ाई लिखाई के ऊपर, अपने हेल्थ सिस्टम के ऊपर ना खर्च करता, तो इससे यहाँ पर सिचुएशन, मतलब जितना भी थोड़ा बहुत भी खर्च किया है ना करता, तो वो सिचुएशन और ख़राब हो सकती थी। तो इंडिया की जो पॉपुलेशन है ये 2025 तक अगर आप लोग देखोगे तो 2025 तक भारत के अंदर लगभग 12% के आसपास जो लोग होंगे वो एल्डर होंगे, यानी कि थोड़े बुढ़ापे वाली कैटेगरी के अंदर होंगे। और 2050 तक अगर हम लोग बात करें तो 2050 तक हर पांचवा भारतीय नागरिक की उम्र पैंसठ साल से ज़्यादा होगी। तो मतलब 2050 तक बुढ़ापा इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि अभी अगर हम लोग यूथ की बात करें सबसे ज़्यादा जवान लोग इंडिया के अंदर ही हैं, तो अब वो बूढ़े भी होने हैं। तो 2050 तक आप देखोगे तो इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा बुढ़ापे वाले लोग देखने को मिलेंगे। तो हमें करना क्या है, हमें कुछ इन्वेस्ट करना है। कहाँ पर? एडोलेसेंट्स के ऊपर, जो करंट टाइम पर 12 से 19 साल के बच्चे हैं उनके ऊपर आप इन्वेस्ट करो, है ना, क्योंकि यही लोग एट द लास्ट आपको बेनिफिट देने वाले हैं। पॉपुलेशन पॉलिसी की बजाय आप देखोगे तो आप इन्वेस्टमेंट करो इन बच्चों के ऊपर, ये आपको एक बहुत अच्छा रिटर्न देंगे। अगर आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया ना तो कहीं ना कहीं जो पॉपुलेशन है ये डेमोग्राफिक डिजास्टर बनकर निकलेगी। बूढ़े लोग यहाँ पर रहेंगे, बूढ़े लोग क्या होंगे, इन जवान के ऊपर डिपेंडेंट होंगे, जवान कुछ कर नहीं रहे होंगे, इनके पास में स्किल्स नहीं होंगी, तो इससे क्या होगा ना इकोनॉमी के प्रति कंट्रीब्यूशन होगा ना कुछ होगा। तो आपको अभी से जो आपको बच्चे दिखाई पड़ रहे हैं ना, इनके ऊपर काम करना होगा, जो यूथ आपको दिखाई पड़ रहा है ना, इनके ऊपर काम करना होगा। ये बात यहाँ पर बोला गया। हमें ज़रूरत है हम लोग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को इम्प्रूव करें अपनी वेमेन के लिए, जो भी यहाँ पर भारत के अंदर महिलाएं हैं तो उनके लिए फीमेल एम्प्लॉयमेंट रेट को बढ़ाया जाए, और जो एक तरीके से जिनकी महिलाओं की उम्र ज़्यादा हो चुकी है उनको हम लोग सोशल सपोर्ट प्रोवाइड करवाएं, इकोनॉमिक सपोर्ट प्रोवाइड करवाएं, ये भी बहुत रेलेवेंट है। आई होप आपको यहाँ पर सारी बातें समझ में आई हैं। तो इन्होंने यहाँ पर बोला कि देखो आने वाले टाइम पर अगर पॉपुलेशन थोड़ी सी आपको कम भी देखने को मिलेगी तो बेसिकली अलग अलग स्टेट के अंदर सिचुएशन अलग अलग आपको देखने को मिलती है, तो उसी स्टेट के हिसाब से आपको काम करना होगा। यहाँ पर स्टेट का इन्वॉल्वमेंट यानी जो हमारी राज्य सरकारें हैं उनका इन्वॉल्वमेंट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हर जगह पर आप ये नहीं कह सकते सिचुएशन कैसी, क्योंकि कहीं पर पॉपुलेशन बूढ़ी ज़्यादा है, कहीं पर किसी स्टेट के अंदर पॉपुलेशन कम बूढ़ी है, कहीं पर जनसंख्या कहीं कुछ और है, कहीं पर जनसंख्या कुछ और है, तो उसके हिसाब से हमें काम करना होगा।
इंडिया के पास में ऑलरेडी एक बहुत अच्छी पॉपुलेशन पॉलिसी है, ऐसा यहाँ पर राइटर बोलती हैं। उस पॉलिसी को डिज़ाइन किया गया था साल 2000 में। तो हमारे पास में ऑलरेडी एक पॉलिसी नज़र आती है पॉपुलेशन को लेकर, बस खाली हमें उसी पॉपुलेशन पॉलिसी को देखते रहो और जो आज के टाइम पर बूढ़े लोग हैं उनके ऊपर ध्यान दो और जो बच्चे हैं उनके ऊपर ध्यान दो। बूढ़ों की हेल्थ केयर कैसे मैनेज करनी है और बच्चों को कैसे यहाँ पर स्किल्स प्रोवाइड करवाना है, कैसे यहाँ पर उनको और ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाना है, ये काम किया जा सकता है। तो ये अगर हम लोग काम कर ले तो हमारी पॉपुलेशन जो है ना वो काफ़ी बेटर रहने वाली, क्योंकि हम लोग दोनों तरफा ध्यान रख रहे होंगे, बूढ़े लोगों के लिए भी और इधर यूथ के ऊपर भी। तो ये इस प्रकार की जो पॉलिसी है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है भारत के लिए, ऐसा यहाँ पर राइटर बोलती हैं। इसके बारे में हमें थोड़ा सा सोच विचार करना होगा। क्लियर हो गया? I hope आपको सारी बातें बहुत अच्छे से सिंपल से शब्दों में समझ में आ चुकी हैं। नेक्स्ट Editorial पर आते हैं। अगला Editorial बात करता है a report on the North East Delhi riots के बारे में। देखो आपको पता होगा साल 2019 citizenship amendment act, citizenship amendment act जब लेकर आया गया ना, उसके बाद बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ, बहुत ज़्यादा बवाल हुआ पूरे दिल्ली के अंदर। आपने देखा बहुत सारी जगह पर बवाल देखने को मिलेगा। तो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली के अंदर दंगे भी हुए, कुछ राइट्स देखने को मिले और उन दंगों के अंदर बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई और बहुत सारे लोग इंजर भी हुए। तो उस पर्टिकुलर इशू को लेकर वो जो भी हुआ था उसको लेकर एक रिपोर्ट आई है। तो यहाँ पे आप देखोगे जो रिपोर्ट है ना, ये बेसिकली फरवरी 2020 के अंदर जो दंगे हुए थे उसके ऊपर बनाई गई है। और ये जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को बनाया गया है जो हमारे फॉर्मर जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके थ्रू। तीन हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं, एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं। इन सभी लोगों ने मिलकर इस रिपोर्ट को बनाया और इस रिपोर्ट को बनाने में इन्होंने ज़्यादातर उपयोग किया है लीगल डॉक्यूमेंट्स का, जैसे एफआईआर, चार्जशीट, इन सब चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, है ना, कि किन किन लोगों के ऊपर एफआईआर दर्ज करवाई गई थी उस समय पर, किन किन लोगों की चार्जशीट तैयार की गई थी। तो उनके डेटा के ऊपर ज़्यादा फोकस किया है, उस डेटा के बेसिस पर एक रिपोर्ट यहाँ पर तैयार की गई है। अब जब आप लोग इस रिपोर्ट के मटेरियल को एनालाइज करोगे तो यहाँ पे बोला यह जाता है इस रिपोर्ट के अंदर में कि जो भी 2020 के अंदर दंगे हुए थे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के आने के बाद में दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट एरिया में, तो इसमें जो दिल्ली पुलिस है उसका एक बहुत बड़ा फेलियर था। दिल्ली पुलिस यहाँ पर इस वायलेंस को रोक नहीं पाई जबकि रोक सकती थी, ऐसा यहाँ पर बोला गया। साथ ही साथ में यूएपीए एक्ट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट का बहुत ज़्यादा उपयोग किया है दिल्ली ने, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, है ना। लोगों को यहाँ पर अरेस्ट किया गया इसी पर्टिकुलर एक्ट के तहत, ये बोला गया। तो ये चीज़ें यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर मेंशन की गई हैं। हालांकि ऐसे इस दंगे के ऊपर और भी रिपोर्ट्स आई थी, लेकिन उन रिपोर्ट की ज़्यादा चर्चा नहीं हो रही क्योंकि उसमें ज़्यादा फैक्ट्स नहीं थे। अब यहाँ पर ज़्यादा फैक्ट्स के साथ में इस रिपोर्ट को लेकर आया गया है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है इस Editorial में।
ठीक है ना। ये सिचुएशन कहाँ की है मैंने आपको बता दिया, 2019 में जब C A A citizenship amendment act को लेकर आया जा रहा था। बोला यह जा रहा था कि मुस्लिम कम्युनिटी के अगेंस्ट में ये सारी चीज़ें लेकर आई गई हैं, मुस्लिम कम्युनिटी की जो सिटीजनशिप है वो छीन ली जा रही है। तो इस वजह से यहाँ पर ये जो दंगे हैं ये बहुत हुए, एंटी सी ए प्रोटेस्ट आपको देखने को मिले और वो जो प्रोटेस्ट है फिर अपने आप में बहुत ज़्यादा राइट्स के अंदर, बवाल के अंदर, दंगों के अंदर बदल गया, जिससे लोगों की मृत्यु हुई, लोगों की जानें भी गईं और साथ ही साथ में बहुत सारे लोग इंजर्ड भी हुए, ठीक है ना। दिक्कत यहाँ बताई जा रही है जो दिल्ली है, दिल्ली के अंदर जो पुलिस है बेसिकली वो कंट्रोल नहीं कर पाई इस वॉयलेंस को, जिसकी वजह से सिचुएशन जो है थोड़ी सी और ज़्यादा ख़राब हो गई। I hope आपको यहाँ पर ये इशू समझ में आ चुका है। तो इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं था, बस खाली इतनी सी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन करना क्या है, अब आप लोग सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में ज़रूर से पढ़ लेना, ये आपके लिए थोड़ा सा रेलिवेंट हो जाता है। आओ मैं आपको बताता हूँ। अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में भी था और हमेशा ये न्यूज़ में आता रहता है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर आर्टिकल में बताया जा रहा है कि देखो इसके आपको कुछ फ़ायदे भी देखने को मिलेंगे और इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी देखने को मिलेंगे। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर आया गया था तो इसका मकसद ये था कि हम लोग कुछ लोगों को नागरिकता देंगे, उनको सिटीजनशिप प्रोवाइड करवाएंगे भारत की। अब किन किन लोगों को नागरिकता देने के बारे में बातचीत की जा रही थी, देखो कुछ लोग अफगानिस्तान के, जैसे अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अगर यहाँ से कोई लोग हैं जो कि हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी या फिर क्रिश्चियन कम्युनिटी से बिलोंग करता है, तो वो व्यक्ति, वो सभी व्यक्ति, यानी कि ये वो जो, जो माइग्रेंट्स हैं, यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से इन इन रिलीजन के अगर कोई भी व्यक्ति इंडिया के अंदर आए हैं, माइग्रेंट हैं, तो उनको ये नागरिकता दी जाएगी। यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट उनको यहाँ पर ये नागरिकता देगा, यानी यहाँ पर मुस्लिम्स को कवर नहीं किया गया है। इसी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुआ था। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट क्या है ये आपको समझ में आया। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, बांग्ला, बांग्लादेश और पाकिस्तान से अगर कोई भी Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi, Christian community आई है इंडिया के अंदर में, तो उनको भारत की नागरिकता मिल जाएगी, भारत की नागरिकता उनको प्रोवाइड करवाई जाएगी। इसकी वजह से दुनिया भर में, सॉरी हमारे देश भर में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर कुछ कंसर्न्स दिखाए गए। बोला गया यहाँ पर कुछ दिक्कतें हैं इसके अंदर। सबसे पहली दिक्कत यह है कि आपने एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को टारगेट कर दिया है, यानी कि जो मुस्लिम्स हैं उनको यहाँ पे अलाउ नहीं किया है, केवल नॉन मुस्लिम्स ही आप देख पाओगे, वही सिर्फ सिटीजनशिप ले सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। फिर दूसरा यहाँ पर बोला गया कि आप देखोगे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के साथ में ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट कॉन्फ्लिक्ट में आ जाएगा, क्योंकि जब आप लोग असम की बात करते हो ना, तो असम अकॉर्ड 1985 का देखने को मिलेगा। तो असम अकॉर्ड 1985 का क्या बोलता है? वो ये बोलता है कि जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं, जो अवैध तरीके से लोग आए हैं ना, उनको वापस भेज दिया जाएगा बांग्लादेश, क्योंकि वो बांग्लादेश से आए तो वापस वहीं पर भेज दिया जाएगा। जबकि दूसरा आपको ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट देखने को मिलता है, ये नागरिकता देने की बात करता है। तो जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट के अंदर कुछ इस प्रकार के एक्ट हैं और ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, इनके बीच में क्लैश हो जाता है, ये बात यहाँ पर रखी जाती है।
फिर बोला गया कि फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में है, जो आर्टिकल 14 है हमारे संविधान का, जो कि एक फंडामेंटल राइट है, राइट टू इक्वालिटी के बारे में बात करता है, तो इन राइट्स का हनन हो रहा है, इनका वोलेशन हो रहा है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से, ये बात रखी जाती है। फिर उसके बाद बोला जाता है कहीं ना कहीं इसकी वजह से क्या होगा, जो रिलेशंस है हमारे अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे देशों के साथ में वो ख़राब हो जाएंगे, हमारे टाइज़ हैम्पर हो जाएंगे, ये भी यहाँ बात रखी गई है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर जो कंसर्न्स, ये सारी यहाँ पर चिंताएं व्यक्त करी गई थी। अब अगर आप देखोगे तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अपना क्लैरिफिकेशन दिया। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने यहाँ पर क्या बोला वो समझो। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने ये बोला कि जो भी दंगे हो रहे थे ना, इस चीज़ को देखते हुए ये बोला कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है ना, ये बेसिकली इंडियन सिटीजन्स को, इंडियन सिटीजन्स के ऊपर आप देखोगे ये अप्लाई नहीं होता है। अब पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से कोई माइग्रेंट आया है बाहर से, उनको हम बस खाली नागरिकता दे रहे हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के माध्यम से। ये सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे हम किसी की नागरिकता छीन नहीं रहे हैं, क्योंकि एक र्यूमर ये फैल चुका था कि मुस्लिम्स की यहाँ पर जो नागरिकता है, जो सिटीजनशिप है, वो यहाँ पर छीन ली जा रही है। तो यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने क्लियर किया कि हम किसी की नागरिकता, किसी की जो सिटीजनशिप है वो छीन नहीं रहे हैं, ठीक है ना। जो इंडियन सिटीज़न है उनके पास में नागरिकता रहेगी, बस खाली बाहर से ये जो लोग आ रहे हैं उनको यहाँ पर ही हम सिटीजनशिप दे रहे हैं। साथ ही साथ में इन्होंने एक चीज़ ये भी बोली कि देखो इसमें यहाँ पर कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति एलिजिबल है सिटीजनशिप एक्ट 1955 के अंदर में, इस एक्ट के अंदर में अगर कोई व्यक्ति एलिजिबल है कि जो कि भारत की नागरिकता का नागरिकता को ले सकता है, अगर एलिजिबल है, सारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा है, तो आप वैसे भी सिटीजनशिप ले सकते हो, इसमें दिक्कत वाली बात क्या है, है ना। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अंदर सिटीजनशिप लेने के प्रोसेस या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को तो नहीं बदला गया ना, अगर आप एलिजिबल हो तो आप ले सकते हो। ये बात यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने बोली थी। I hope आपको ये सारा का सारा इशू जो है ना वो समझ में आ चुका है। चलो आगे आते हैं। नेक्स्ट एडिटोरियल बात करता है इंटरपोल जनरल असेंबली मीटिंग के बारे में। देखो एक इंटरपोल जनरल असेंबली मीटिंग होने वाली है। ये कहाँ पे होने वाली है? दिल्ली के अंदर होने वाली है। कब से कब होगी? 18 अक्टूबर से ये 4 दिन तक मीटिंग चलने वाली है। तो ये इंटरपोल क्या है? देखो आपको पता होना चाहिए, इंटरपोल ये बेसिकली पूरा का पूरा इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है। दुनिया भर की लगभग एक सौ पंचानवे, वन नाइन्टी फाइव कंट्रीज़ इसका हिस्सा हैं। अगर किसी व्यक्ति को पकड़ना है, किसी मुजरिम को पकड़ना है और जो कि एक एक देश से दूसरे देश में भाग रहा है, तो ये इंटरपोल से नोटिस जारी किया जाता है। ये एक सौ पंचानवे जो देशों की पुलिस है ना, ये सब साथ में मिलकर एक्टिव हो जाती हैं। तो अगर कोई व्यक्ति इधर से उधर भाग रहा है ना, किसी कंट्री से दूसरे कंट्री में, तो उसको पकड़ लिया जाएगा उसी देश के अंदर। ये इंटरपोल का यहाँ पर एक काम होता है। लेकिन 1997 में कुछ इस प्रकार से मीटिंग हुई थी दिल्ली के अंदर में। उसके बाद से ये कुछ इतना बड़ा कॉन्फ्रेंस होने वाला है वापस से 18 अक्टूबर में, ये बात यहाँ पर बोली जा रही है।
इंटरपोल क्या है, 1923 में यहाँ पर इस इंटरपोल को बनाया गया था। ये बेसिकली एक इंफॉर्मेशन शेयरिंग प्लेटफॉर्म है और बहुत सिक्योर है। दुनिया भर के जो पुलिस हैं वो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन करते हैं और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन को लेकर सारी इन्फॉर्मेशंस को आपस में शेयर करती हैं। तो इंटरपोल ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करता है, हर एक देश के अंदर में अपना एनसीबी को एस्टेब्लिश कर देता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं तो भारत के अंदर आपको सीबीआई देखने को मिलेगा, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। जो सीबीआई है ना, ये भारत को इस इंटरपोल के ज़रिए रिप्रेजेंट करता है, है ना। तो भारत को रिप्रेजेंट करता है सीबीआई इस पूरे के पूरे इंटरपोल के अंदर। जो इंटरपोल के हेड होते हैं ये एक प्रेसिडेंट होते हैं जिनको इलेक्ट किया जाता है जनरल असेंबली के थ्रू। ये बेसिकली मेंबर नेशन से ही निकल कर आते हैं। चार साल के लिए यहाँ पर ऑफिस इनके हाथ में रहता है। यानी कि मैंने आपको बता दिया ना, इंटरपोल के हेड एक प्रेसिडेंट हैं जो कि चार साल तक यहाँ पर उस ऑफिस को संभालते हैं। डे टू डे एक्टिविटीज़ को यहाँ पर देखते रहते हैं, क्या क्या यहाँ पर चल रहा है। जो भी कोई इशू होता है, जो भी क्राइम होता है, टेररिज्म, ड्रग की तस्करी हो गई, फाइनेंशियल क्राइम हो गया, एनवायरमेंटल क्राइम हो गया, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गया, इस पर्टिकुलर केसेस को ये इंटरपोल पूरा का पूरा देखता है। आई होप आपको यहाँ पर ही समझ में आ चुका होगा। अब इंटरपोल के अंदर ही अलग अलग नोटिस जारी करे जाते हैं। रेड नोटिस, अलग अलग नोटिस आपको देखने को मिलेंगे, अलग अलग कलर को रिप्रेजेंट करते हैं। वो नोटिस क्या है, आओ मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो इंटरपोल नोटिस की जब हम लोग बात करते हैं तो आपको ये नज़र आएंगे, रेड नोटिस नज़र आता है, रेड नोटिस वांटेड पर्सन के लिए जारी किया जाता है, येलो नोटिस मिसिंग पर्सन के लिए, ब्लू नोटिस एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए, ब्लैक नोटिस अनआइडेंटिफाइड बॉडीज़ के लिए, ग्रीन नोटिस वार्निंग के लिए, ऑरेंज नोटिस इमिनेंट थ्रेट के लिए, पर्पल नोटिस मोडस ऑपरेंडी के लिए और Interpol UN security council special notice भी यहाँ पर दिया जाता है। तो इस प्रकार के अलग अलग आपको नोटिस देखने को मिलते हैं जो कि इंटरपोल के अंदर में आते हैं। कोई वांटेड पर्सन है तो उसके लिए ये वाला नोटिस जारी किया जाएगा। कहने का पर्पज़ है दुनिया भर की पुलिस आपस में मिलकर काम करती हैं। 18 अक्टूबर को इंडिया में इनका एक मीटिंग होने वाली है, चार दिन तक चलेगी। अब जो भी डिस्कशन होगा वो सब आगे देखा जाएगा कि आखिरकार इन्होंने किन किन चीज़ों के ऊपर बातचीत करी है। तो ना ये था पर्टिकुलर एडिटोरियल। आई होप आपको यहाँ पर क्लियर हो चुका है। तो ये आज के हमारे आर्टिकल्स थे, एडिटोरियल्स थे और शॉर्ट आर्टिकल्स थे, सभी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पर कवर कर ली है विद प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन। अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स के क्वेश्चन की तरफ। तो साल 2020 का ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। आपसे पूछा गया था जो गोल्ड ट्रांच है, रिवर्स रिजर्व ट्रांच है बेसिकली, ये किस चीज़ को रेफर करता है। तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। ये बेसिकली एक क्रेडिट सिस्टम है जो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अपने ही खुद के मेंबर्स को देता है, अपने मेंबर्स को ग्रांट करता है, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखना। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन है मैंने आपको बता दिया कहाँ से लेनी है। टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, एडोब एक्रोबेट ऐप डाउनलोड कर लेना, वहाँ से आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।